हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet Brains प्रोवाइड कराता है क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो आइए और जुड़िए Magnet Brains के साथ। आज के सेशन में मैं लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास नाइन्थ की सामाजिक विज्ञान में Bihar board में इतिहास का एक चैप्टर जिसका नाम है विश्व युद्धों का इतिहास। और आज हम करने वाले हैं इस चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। जी हाँ, पूरा चैप्टर वन शॉट में कंप्लीट कराया जाएगा, पूरे चैप्टर का रिवीजन कराया जाएगा। ये चैप्टर पहले मैंने आपको छह पार्ट में पढ़ाया है। जी हाँ, छह पार्ट में ये पूरा चैप्टर कंप्लीट कराया है। उसके बाद <coughs> उसके बाद जो है इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट कराए हैं, जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, प्लेलिस्ट में भी अवेलेबल है सारे लेक्चर्स, तो आप वहां जाके बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। और आज हम करेंगे इस चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। जी हाँ, तो चलिए फटाफट से आप सभी जो है आज के इस सेशन को लाइक और शेयर कर दें और अपने साथ में पढ़ने वाले सारे स्टूडेंट्स को बता दें कि Bihar board का इतिहास का विश्व युद्धों का इतिहास वाला चैप्टर जो है उसका कंप्लीट चैप्टर रिविजन आ चुका है। तो फटाफट से लाइक शेयर करिए। तब तक अपन शुरू करते हैं और शुरू करते ही हम सबसे पहले इस चैप्टर के परिचय यानी कि इंट्रोडक्शन के बारे में जानेंगे, यानी कि इस चैप्टर में हमें कौन-कौन सी बातें सीखनी है। चलिए <coughs> तो देखें भाई, प्रथम विश्व युद्ध जो कि 1914 से 1918 तक चला था, क्या थे भाई प्रथम विश्व युद्ध के कारण, क्या थी उस समय की ऐसी परिस्थितियां जिनके कारण प्रथम विश्व युद्ध हुआ था? तो सबसे पहले कारण के रूप में हमें दिखाई देता है साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा, यानी कि दुनिया का हर देश अपना अपना साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था और दुनिया के, दुनिया के हर एक देश पर जहां भी उसको अपने लाभ दिखाई देते थे, जहां भी उसको अपना, उसको अपने हित दिखाई देते थे, वहां वहां अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। तो पहला कारण था साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा कि हमारा साम्राज्य बड़ा हो, हमारा साम्राज्य बड़ा हो। उसके बाद सैन्यवाद। जी हाँ, हर एक देश उस समय अपनी ज्यादा से ज्यादा सेना की संख्या को बढ़ा रहा था, ज्यादा से ज्यादा सैनिकों की संख्या को बढ़ा रहा था, ज्यादा से ज्यादा हथियार अपनी सेना में शामिल कर रहे थे, मजबूत सेना का निर्माण कर रहे थे हर एक देश। उसके बाद गुटों का निर्माण। जी हाँ, गुटों का निर्माण भी हमें इस दौरान दिखाई देता है कि अलग-अलग देश अपने अपने हितों को ध्यान में रखते हुए अपना अपना समूह बना रहे हैं। उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध का क्या घटनाक्रम था, क्या-क्या घटनाएं उस प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 1914 से 1918 तक घटी थी, उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद हम जानेंगे युद्ध की शुरुआत कैसे होती है, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत किस तरीके से होती है उसके बारे में जानेंगे, और युद्ध का अंत कैसे होता है और युद्ध में कौन-कौन सी शांति संधियां स्थापित करी जाती हैं विभिन्न देशों के बीच में और प्रथम विश्व युद्ध को समाप्त करने के लिए।
उसके बाद हम जानेंगे वर्साई की संधि। जी हाँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर। वर्साई की संधि, वर्साई की संधि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो है जर्मनी के साथ करी गई थी, क्योंकि जर्मनी जो है इस युद्ध में हार चुका था। प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय हो चुकी थी और प्रथम विश्व युद्ध का जो जिम्मेदार है मित्र राष्ट्रों द्वारा जिम्मेदार किसको ठहराया गया था? जर्मनी को ठहराया गया था और वर्साई की संधि के द्वारा तमाम शर्तें जर्मनी पर थोपी गई थी। उसके बाद देखें युद्ध और शांति संधियों के क्या परिणाम दिखते हैं। जी हाँ, कारण हो चुके हैं, युद्ध हो चुका है, युद्ध का अंत हो चुका है, युद्ध में शांति संधियाँ भी हो चुकी हैं। युद्ध समाप्त होने के बाद अब युद्ध के क्या परिणाम देखने को मिलते हैं और उन शांति संधियों के भी क्या परिणाम देखने को मिलते हैं, इसके बारे में जानेंगे। तो प्रथम विश्व युद्ध का पूरा पैकेज है ये, इस तरीके से है, इसके बारे में जानेंगे। उसके बाद देखें नई राजनीतिक व्यवस्था का उदय होता है भाई साहब प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात। उसके बाद द्वितीय पृष्ठ, द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार होती है। जी हाँ, द्वितीय विश्व युद्ध कैसे शुरू हुआ, क्या कारण थे, उसके बारे में जानेंगे। तो देखें भाई, जो द्वितीय विश्व युद्ध है वो कब से कब तक चला था? उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला था। द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला था। और भाई क्या कारण थे? तो देखें भैया, वर्साई संधि की विसंगतियां, जो वर्साई की संधि हारे हुए देश जर्मनी पर थोपे गई थी, उसकी कुछ विसंगतियाँ इसका कारण थी। असल में वर्साई की संधि जब हुई थी उसी समय द्वितीय विश्व युद्ध के बीज जो है वो दिए गए थे। ठीक है, वचन विमुखता, गृह युद्ध, हथियारबंदी, राष्ट्र संघ की असफलता। जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध के खत्म होने के पश्चात ही राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया था। और राष्ट्र संघ का निर्माण क्यों किया गया था? विश्व में शांति कायम करने के लिए। लेकिन राष्ट्र संघ असफल हो गया था। ठीक है, और द्वितीय विश्व युद्ध की स्थिति पैदा हो गई थी और विश्वव्यापी आर्थिक मंदी। जी हाँ, उन्नीस सौ उनतीस से 1930 के दौर तक का जो समय था और 1931 में तो आर्थिक मंदी एकदम चरम पर पहुँच गई थी। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी भी द्वितीय विश्व युद्ध के प्रमुख कारणों के रूप में जाना जाता है। <coughs> उसके बाद हम देखें तो नवीन विचारधाराओं का उदय होता है, जैसे कि हिटलर और मुसोलिनी का उदय। जी हाँ, हिटलर का उदय होता है जर्मनी में। हिटलर का उदय कहाँ होता है? हिटलर का उदय होता है जर्मनी में। और मुसोलिनी का उदय कहाँ पे होता है भाई साहब? इटली में। नवीन विचारधाराओं का उदय हुआ। इन्होंने साम्राज्य विस्तार की बात रखी, राष्ट्रवाद की बात रखी, जिससे क्या होता है भाई, द्वितीय विश्व युद्ध का उदय होता है। फिर उसके बाद तुष्टीकरण की नीति, जी हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है द्वितीय विश्व युद्ध के कारण में, इसको भी जानेंगे। उसके बाद जानेंगे युद्ध का आरंभ और घटनाक्रम। युद्ध का आरंभ कैसे होता है द्वितीय विश्व युद्ध का, और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस से कब से कब तक, उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में क्या घटनाक्रम हमें देखने को मिलता है उसके बारे में जानेंगे। तो नॉर्वे, डेनमार्क, हॉलैंड, बेल्जियम और फ्रांस पर विजय होती है, किस तरीके से होती है उसको जानेंगे। रूस पर आक्रमण, जापान द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण और दूसरा मोर्चा, इन सारे घटनाक्रम को जानेंगे जो उन्नीस सौ से 1945 के बीच द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद हम जानेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम। जी हाँ, द्वितीय विश्व युद्ध के परिणामों के बारे में जानेंगे, जिसमें से पहला प्रमुख परिणाम है जनधन की हानि, यूरोपीय श्रेष्ठता और उपनिवेशों का अंत, इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास और रूस तथा अमेरिका की शक्ति में वृद्धि, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना और विश्व में गुटों का निर्माण। इस तरीके से हमें <coughs> क्या दिखाई देता है, द्वितीय विश्व युद्ध के कुछ परिणाम दिखाई देते हैं। तो परिचय में हमने विश्व युद्धों के इतिहास के बारे में जाना, प्रथम विश्व युद्ध कैसे शुरू होता है, क्या परिणाम होते हैं, क्या घटनाक्रम होते हैं, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सी संधि होती है, द्वितीय विश्व युद्ध की क्या पृष्ठभूमि होती है, क्या कारण होते हैं, क्या घटनाक्रम होता है और फिर क्या परिणाम हमें देखने को मिलते हैं। ये हो गई भाई साहब पूरे के पूरे परिचय की बात कि इतनी सारी चीजें जो है हमें इस चैप्टर में जाननी है। आप बिल्कुल उम्मीद हमसे रख सकते हैं कि ये चैप्टर जो है, ये सेशन जो है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन का, विश्व युद्ध का इतिहास का बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। तो हमसे आखिरी तक आपको जुड़े रहना है। पूरा का पूरा कंसेप्ट आपका मैं एक ही सेशन में, एक ही लेक्चर में पूरा का पूरा जो है, जितना भी कंफ्यूजन है, जितना भी कंसेप्ट है, जो भी है आपके मन में, सब क्लियर हो जाएगा। बस आपको आखिरी तक जुड़े रहना है और लाइक शेयर जरूर कर देना है। चलिए तो अब शुरू करते हैं अपन, परिचय हो गया है। अब देखें भाई, प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 <coughs> जानते हैं इसके बारे में। देखें तो विश्व इतिहास में 1914 का वर्ष एक ऐसे युद्ध के लिए उल्लेखनीय है। कौन सा वर्ष? 1914 का वर्ष। विश्व इतिहास में 1914 का वर्ष एक ऐसे युद्ध के लिए उल्लेखनीय है जिसने संपूर्ण विश्व को अपने आगोश में ले लिया, जिसने संपूर्ण विश्व को अपने आगोश में ले लिया था प्रथम विश्व युद्ध में। ठीक है, 1914 के वर्ष ने। और युद्धरत देशों ने, युद्धरत देश यानी कि युद्ध में लगे हुए देशों ने अपने संपूर्ण संसाधन इसमें झोंक दिए थे। क्लियर हो रही है बात? फिर देखें, विश्व के लगभग तमाम देश इससे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित हुए। किससे? प्रथम विश्व युद्ध से। प्रथम विश्व युद्ध से विश्व के लगभग तमाम देश प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से इससे प्रभावित हुए। भले ही जिन देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग नहीं लिया था वे देश भी इससे प्रभावित हुए, क्योंकि पूरे विश्वव्यापी आर्थिक मंदी फैल चुकी थी भाई साहब। फिर देखें, इस युद्ध ने कई देशों के राजनैतिक, आर्थिक और स्थिति, राजनीतिक आर्थिक स्थिति और नक्शे बदल दिए थे इस युद्ध ने। फिर उसके बाद देखें तो इस युद्ध के कारणों को निम्नलिखित रूपों में भी खोजा जा सकता है। इस युद्ध के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, उन सब कारणों को अब अपन जानते हैं। बेसिक सी इंफॉर्मेशन आपको दे दी है, उथला उथला इंट्रोडक्शन आपको दे दिया है। अब देखें भाई क्या कारण थे। तो पहला कारण दिखाई देता है हमें साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा।
क्या है इसका पहला कारण? पहला कारण है साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा। जी हाँ, देखें अब इसको ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। तो औद्योगिक क्रांति के बाद से ही बाजारों के विस्तार के लिए उपनिवेशों के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा की बात हो रही है, पहली बात हो रही है। क्या है भाई साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा? हर एक देश, हर एक देश अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाह रहा था। पहला कारण जान रहे हैं भाई, ध्यान से सुनिएगा। औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई थी भाई साहब? इंग्लैंड में हुई थी औद्योगिक क्रांति, ठीक है, 1688 के दौरान शुरू हुई थी, ठीक है। तो औद्योगिक क्रांति के बाद से ही बाजारों के विस्तार के लिए उपनिवेशों के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई। औद्योगिक क्रांति हुई, अलग-अलग उद्योग लगाए गए, हर चीज को बनाने के लिए, हर एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए उद्योग लगाए गए, ठीक है। अब जो प्रोडक्ट बने हैं भाई साहब बाजारों में बेचना है, उनके लिए चाहिए बाजार, यानी कि समस्त विश्व के बाजारों पर सबका जो है कब्जा हो, ठीक है। और कब्जा कैसे हो सकता है, यानी कि उसके बाजार तक पहुँच कैसे हो सकती है? जब उस देश पर हमारा अधिकार हो जाए, जब उस देश में हम अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित कर पाए, ठीक है। तो हर एक देश क्या कर रहा था, औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप बाजार की आवश्यकता हेतु अलग-अलग देशों में अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित कर रहा था, ठीक है। औपनिवेशिक शासन स्थापित करने से क्या समझ में आता है, यानी कि अपने अपने साम्राज्य का विस्तार करने में लगे हुए हैं हर एक देश। फिर देखें, ऐसे में, ऐसे में पूर्व के साम्राज्यवादी आधिपत्य को चुनौती दिए बिना, क्या बात की गई, ऐसे में पूर्व के साम्राज्यवादी आधिपत्य को चुनौती दिए बिना नए औपनिवेशिक क्षेत्र का निर्माण जो है संभव नहीं था। उसके बाद देखें, इस दौड़ में जर्मनी और इटली का प्रवेश बहुत बाद में हुआ। साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा में जर्मनी और इटली का प्रवेश बहुत बाद में हुआ था। भाई औद्योगिक क्रांति कौन लेके आया था? इंग्लैंड लेके आया था। इंग्लैंड में ही सबसे पहले औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी। इंग्लैंड में ही सबसे ज्यादा उद्योग धंधे खोले गए थे, ठीक है। <coughs> तो साधारण सी बात है, औपनिवेशिक शासन स्थापित करने की जरूरत ज्यादा किसको थी? यूरोपीय देशों में इंग्लैंड को ज्यादा जरूरत थी, ब्रिटेन को ज्यादा जरूरत थी, ठीक है। तो इस दौर में जर्मनी और इटली का प्रवेश बहुत बाद में हुआ था और इस कारण, इस कारण उन्हें कम ही उपनिवेश हाथ लगे, लेकिन उनकी साम्राज्यवादी लिप्सा जो है रुकने का नाम नहीं ले रही थी। इटली और, अ, अपना जर्मनी जो है, इटली और जर्मनी भले ही बाद में प्रवेश करे, लेकिन उनकी जो साम्राज्यवादी प्रतिस-, अ, लिप्सा थी, यानी कि साम्राज्य को बढ़ाने की इच्छा, ठीक है, वो कम नहीं हो रही थी। ज्यादा से ज्यादा साम्राज्य उन्हें बढ़ाना था, ठीक है। इतनी बात हो गई भाई साहब क्लियर। अब देखें 1914 ईस्वी तक, कब तक? 1914 ईस्वी तक जर्मनी औद्योगिक क्षेत्र में काफी प्रगति कर चुका था। 1914 तक जर्मनी औद्योगिक क्षेत्र में काफी आगे बढ़ चुका था। वह ब्रिटेन और फ्रांस को भी काफी पीछे छोड़ चुका था। भले ही बाद में इस दौड़ में शामिल हुआ, लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस को जर्मनी ने पीछे छोड़ दिया था। कब? 1914 में। फिर देखें, जर्मनी को भी उद्योग के लिए कच्चे माल और फिर तैयार माल के लिए बाजार की आवश्यकता थी।
जर्मनी को क्या चाहिए था भाई? उद्योग अगर खोलेगा तो उद्योगों में कच्चे माल से ही तो सामान बनेगा, और जो सामान बना है, जो प्रोडक्ट बना है, कहाँ बिकेगा? बाजार में बिकेगा। भाई बाजार चाहिए तो औपनिवेशिक शासन स्थापित करना चाहता था जर्मनी भी दूसरे देशों में। किंतु किंतु एशिया और अफ्रीका के अधिकांश हिस्से को पुराने साम्राज्यवादी देश आपस में बांट चुके थे। ठीक है, पुराने साम्राज्यवादी देश जहां पहले साम्राज्यवाद की लिप्सा चालू हो गई थी, अपने अपने साम्राज्य को बढ़ाने की इच्छा चालू हो गई थी। जर्मनी फ्रांस तो बाद में एंटर करे, लेकिन 1914 तक जर्मनी काफी आगे पहुंच चुका था, ब्रिटेन फ्रांस को भी पीछे छोड़ चुका था, तो अब जर्मनी को भी ज्यादा से ज्यादा बाजार चाहिए था। लेकिन सारे के सारे बाजार जो है एशिया और अफ्रीका के अधिकांश हिस्से को पुराने साम्राज्यवादी देश आपस में बांट चुके थे। जर्मनी के पास ज्यादा जगहें दिख ही नहीं रही थी। अब देखें, ऐसी परिस्थिति में जर्मन साम्राज्यवादियों ने पतनशील तुर्की, ध्यान से सुनिएगा, ऐसी परिस्थिति में जर्मन साम्राज्यवादियों ने पतनशील तुर्की साम्राज्य की अर्थव्यवस्था पर अपना नियंत्रण करना चाहा। जर्मन साम्राज्य ने क्या चाहा कि हम किस पर शासन करेंगे, कहां पर अपना साम्राज्य विस्तार करेंगे, कहां से अपनी अर्थव्यवस्था का विकास करेंगे, कहां अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित करेंगे, तुर्की में स्थापित करेंगे भाई साहब। ठीक है, अब देखें <coughs> इसके लिए जर्मनी ने क्या किया, इसके लिए जर्मनी ने तुर्की के सुल्तान से, किसके सुल्तान से, तुर्की के सुल्तान से बर्लिन से बगदाद तक, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, ठीक है, तो इसके लिए जर्मनी ने तुर्की के सुल्तान से बर्लिन से बगदाद तक रेलवे लाइन बिछाने की योजना पर स्वीकृति चाहिए, ताकि जर्मनी तक डायरेक्ट अपना सॉरी जर्मनी से यानी कि बर्लिन से, जर्मनी के शहर बर्लिन, जर्मनी की राजधानी से डायरेक्ट बगदाद तक क्या पहुंचाया जा सके, सामान पहुंचाया जा सके रेलवे लाइन के द्वारा। और जर्मनी की इस योजना का फ्रांस और रूस ने विरोध किया कि नहीं भाई साहब, आप लाइन नहीं बिछा सकते, हम इसका विरोध करते हैं। इधर 1905 के रूस जापान युद्ध में जापान के विजय से जापान को, अब भाई दूसरी बात हो रही है, रूस जापान युद्ध हुआ था कब, ध्यान से सुनिएगा भाई, कनेक्टिविटी धीरे धीरे बैठ जाएगी, ठीक है, अलग अलग घटनाक्रम बीच में आएंगे लेकिन कनेक्टिविटी बैठती जाएगी, बस ध्यान से सुनना होगा, आंखें खुली रखनी है, कान खुले रखने हैं। तो इधर 1905 के रूस जापान युद्ध में जापान की विजय से जापान को साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा और परवान चढ़ने लगी थी। रूस जापान युद्ध हुआ था 1905 में, रूस जापान जीत चुका था, रूस को हरा दिया था भाई साहब इसने। तो जापान को क्या हुआ भाई, जब हमने रूस को हरा दिया है तो हमें और साम्राज्य विस्तार करना है। जब अपने हाथ एक चीज लग जाती है तो अपन को और की चाह जल्दी ज्यादा तेजी से बढ़ने लगती है। ठीक इसी तरीके का काम जो था जापान के साथ भी था। <coughs> ठीक है, फिर देखें उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक अमेरिका भी एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभर कर सामने आया था और वह व्यापार की स्वतंत्रता बनाए रखने में दिलचस्पी ले रहा था। जी हाँ, व्यापार की स्वतंत्रता, लेजस्फेयर का सिद्धांत जो कि एडम स्मिथ ने दिया था, तो व्यापार की स्वतंत्रता बनाए रखने में अमेरिका भी दिलचस्पी ले रहा था कि हम मुक्त व्यापार कर सकें, किसी का हम पर अधिकार ना हो, हम दूसरों पर अधिकार करें। तो दूसरी ताकत के उभरने से उसके हितों को खतरा था। दूसरी ताकत कौन उभर रही थी? जर्मनी की ताकत उभर रही थी, ठीक है। तो जर्मनी जैसी ताकत उभरने से अमेरिका को भी क्या था? खतरा था। ध्यान से सुनिएगा कहां तक बात पहुंचेगी, ध्यान से सुनिएगा। <coughs> फिर देखें भैया, दूसरा कारण अपन देखें उग्र राष्ट्रवाद। बात अपन ने करी है साम्राज्यवाद के विस्तार की। हर एक देश अपना साम्राज्य बढ़ाना चाह रहा है। इधर अमेरिका को शांति नहीं है, जर्मनी को शांति नहीं है, जापान को शांति नहीं है, ठीक है। अब देखें उग्र राष्ट्रवाद की बात करें अब। <coughs> अगला कारण है 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक, यानी कि शुरुआती दौर में, उत्तरार्ध तक यूरोप के देशों में राष्ट्रीयता का संचार जो है उग्र रूप से होने लगा, ठीक है। अब राष्ट्रवाद क्या है भैया? यानी कि समान जाति, समान धर्म, समान भाषा को बोलने वाले लोग एक ही जगह पर रहें, अपने अपने राष्ट्र का निर्माण सब करना चाहते थे, ठीक है। जहां जहां जो औपनिवेशिक शासन स्थापित थे वहां से औपनिवेशिक शासन को उठाना चाहते थे कि भाई हम हमारे देश के वासी हैं, हमारी भाषा समान है, हमारी जाति समान है, हमारा रंग रूप, बोल चाल, रहन सहन, संस्कृति सब कुछ समान है। ये क्या है भाई? राष्ट्रवाद की भावना है। तो समान जाति, धर्म, भाषा और ऐतिहासिक परंपरा के लोग एक साथ मिलकर अलग देश का निर्माण चाहने लगे थे। फिर देखें, तुर्की साम्राज्य तथा ऑस्ट्रिया हंगरी में अधिकांश निवासी स्लाव जाति के थे। ध्यान से सुनिएगा, एक एक पॉइंट को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो तुर्की साम्राज्य तथा ऑस्ट्रिया हंगरी में अधिकांश निवासी किस जाति के थे? स्लाव जाति के थे। तो उन लोगों ने, यानी कि स्लाव जाति के लोगों ने, जो तुर्की और ऑस्ट्रिया हंगरी में स्लाव जाति के लोग थे, तो उन लोगों ने सर्वस्लाव आंदोलन की शुरुआत करी। किसकी शुरुआत करी? सर्वस्लाव आंदोलन की शुरुआत करी, जो इस सिद्धांत पर आधारित था कि यूरोप के सभी स्लाव जाति के लोग एक राष्ट्र हैं। राष्ट्रवाद की भावना दिख रही है कि स्लाव जाति के लोग एक साथ रहें, एक राष्ट्र में रहें, जितने भी स्लाव जाति के लोग हैं वो सभी एक राष्ट्र हैं। क्लियर हो रही है बात? अब देखें आगे, इसने क्या किया? इसने ऑस्ट्रिया हंगरी का रूस के साथ संबंध जो है कटु बना दिया। इसी तरह सर्व जर्मन, अभी सर्व स्लाव की बात हो रही थी, ठीक है, इसी तरह सर्व जर्मन आंदोलन शुरू हुआ जिसका लक्ष्य था बाल्कन प्रायद्वीप में जर्मन साम्राज्य का विस्तार करना।
इस प्रकार उग्र राष्ट्रवाद ने, किसने? उग्र राष्ट्रवाद ने यूरोप के देशों के आपसी संबंध को जो है तनावग्रस्त बना दिया था कि सभी अपनी अपनी जाति, धर्म, रंग, रूप, भाषा, बोलचाल, संस्कृति, रहन सहन, खाना पीना, इसको इंपॉर्टेंस दे रहे थे और एक एक अलग राष्ट्र के निर्माण की बात कर रहे थे, यानी कि राष्ट्रवाद की भावना सब में जाग उठी थी। दो कारण हो गए अपने। अब देखें भाई, तीसरा कारण है, तीसरे कारण के रूप में हमें देखने को मिलता है सैन्यवाद। क्या है सैन्यवाद? तो यूरोपीय देश अपनी सैनिक शक्ति पर सारा ध्यान केंद्रित कर रहे थे। यूरोपीय देश अपना सारा ध्यान किस पे केंद्रित कर रहे थे? सैन्य शक्ति पर अपना सारा ध्यान केंद्रित कर रहे थे। और फ्रांस, जर्मनी आदि प्रमुख यूरोपीय देश अपनी राष्ट्रीय आय का लगभग पचासी प्रतिशत सैनिक तैयारियों पर व्यय कर रहे थे। क्या बात कही गई है? यूरोपीय देश अपनी सैनिक शक्ति पर सारा ध्यान केंद्रित कर रहे थे। सैन्यवाद की बात हो रही है, सैनिक शक्ति पर ज्यादा से ज्यादा खर्चा किया जा रहा है। फ्रांस, जर्मनी आदि प्रमुख यूरोपीय देश अपनी राष्ट्रीय आय का राष्ट्रीय आय का पचासी प्रतिशत, भाई साहब सोचो जितनी टोटल राष्ट्रीय है उसका बहुत बड़ा भाग पचासी प्रतिशत सैनिक तैयारियों पर खर्च कर रहे थे। उसके बाद देखें 1913 और 1914 ईस्वी में फ्रांस के पास लगभग 8 लाख, फ्रांस के पास कितने? 1913-14 निकट समय है विश्व युद्ध का, ठीक है, फ्रांस के पास 8 लाख, जर्मनी में 7 लाख साठ हजार, ठीक है, और रूस में 15 लाख, भैया 15 लाख स्थायी सेना थी। देख रहे हो कितनी बड़ी बड़ी सेना लेके बैठे थे ये देश। अब देखें जल सेना के क्षेत्र में शुरू से ही इंग्लैंड का आधिपत्य था। जल सेना के क्षेत्र में किसका अधिकार था? शुरू से इंग्लैंड का अधिकार था। और जर्मनी ने इसको चुनौती के रूप में लिया कि भैया इनके पास इतनी बड़ी जल सेना है, जर्मनी ने इसको चुनौती के रूप में लिया और इंग्लैंड को नीचा दिखाने के लिए अपना जहाजी बेड़ा बनाना शुरू कर दिया जर्मनी ने। अब देखें, अब देखें 1912 में जर्मनी ने क्या बनाया भैया? जर्मनी ने इम्परेटर नामक जहाज बनाया, जो उस समय का सबसे बड़ा जहाज था पूरे विश्व में, उस समय का सबसे बड़ा जहाज था। कौन सा? इम्परेटर नामक जहाज। उसके बाद देखें इस प्रकार जर्मनी इंग्लैंड के बाद दूसरा शक्तिशाली राष्ट्र बन गया था। जर्मनी जो है इंग्लैंड के बाद दूसरा सबसे शक्तिशाली राष्ट्र पूरे विश्व में बन गया था। तो ये बात हो गई भाई तीसरे कारण यानी कि सैन्यवाद की। उसके बाद देखें गुटों का निर्माण, चौथा कारण देखें भाई गुटों का निर्माण, किस तरीके से गुटों का निर्माण होता है, ध्यान से सुनिएगा। तो साम्राज्यवादी लिप्सा के शिकार, ध्यान से सुनिएगा, साम्राज्यवादी लिप्सा के शिकार शक्तिशाली देश अपने अपने हितों के अनुरूप गुटों का निर्माण करने लगे थे। साम्राज्यवादी लिप्सा यानी कि साम्राज्य को बढ़ाने की इच्छा के शिकार जितने भी शक्तिशाली देश थे अपने अपने हित, अपने अपने लाभ, अपने अपने प्रॉफिट के अनुसार जो है अलग-अलग गुटों का निर्माण करने लगे थे। फिर देखें एक समान स्वार्थ को केंद्र में रखकर, एक समान स्वार्थ को केंद्र में रखकर राष्ट्र जो है रणनीति तय करने लगे थे और परिणाम स्वरूप संपूर्ण यूरोप जो है किसमें बढ़ गया? परिणाम स्वरूप संपूर्ण यूरोप गुटों में बढ़ गया था, ठीक है। और धीरे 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 सैनिक शिविर का रूप लेते जा रहा था और यूरोप में यह प्रक्रिया 19वीं शताब्दी से ही जारी थी। और यूरोप में गुटबंदी का जन्मदाता किसे कहा जाता है भाई साहब, ये बात याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से। यूरोप में गुटबंदी का जन्मदाता जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को माना जाता था। अलग-अलग देश, गुटबंदी में क्या होता है भाई? गुटबंदी यानी कि ग्रुप या समूह, तो अलग-अलग लोग अपने अपने हिसाब से अपने अपने समूह में बट जाते हैं, जहां जिनको प्रॉफिट दिखता है, जहां जिसकी विचारधारा एक सी दिखती है, ठीक है। तो इस तरीके से गुटों का निर्माण होता है। ठीक इसी तरीके से यूरोप में भी गुटबंदी हो रही थी उस समय। और यूरोप में गुटबंदी का जन्मदाता किसको माना जाता है? जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को माना जाता है। तो इस तरीके से गुटों का निर्माण भी प्रथम विश्व युद्ध का सबसे महत्वपूर्ण कारण माना जाता है। और उसने अठारह में ऑस्ट्रिया के साथ द्वैध संधि करी और अठारह में, ध्यान दीजिएगा, अठारह सौ बयासी ईस्वी में एक त्रिगुट, त्रिगुट यानी कि ट्रिपल अलायंस की बात हो रही है, बना, जिसमें कौन-कौन शामिल था? जर्मनी। जर्मनी ने ऑस्ट्रिया के साथ द्वैध संधि करी है, ठीक है। तो त्रिगुट का निर्माण होता है। त्रिगुट में कौन-कौन शामिल होता है भैया? त्रिगुट में देखें भैया कौन-कौन शामिल होता है, तो त्रिगुट में सबसे पहले शामिल होता है जर्मनी, ठीक है, फिर, फिर शामिल होता है ऑस्ट्रिया हंगरी, ठीक है, एक हो गया भैया जर्मनी शामिल हो चुका है, दूसरा होता है अपना ऑस्ट्रिया हंगरी, कौन होता है? ऑस्ट्रिया हंगरी, और उसके बाद तीसरा शामिल हो जाता है इटली, तीसरा शामिल हो जाता है इटली, ठीक है। <coughs> तो इस तरीके से त्रिगुट का निर्माण हो जाता है। और यह त्रिगुट बिस्मार्क ने किसके विरुद्ध बनाया था? बिस्मार्क ने यह त्रिगुट बनाया था भाई साहब फ्रांस के विरुद्ध बनाया था, जर्मनी का चांसलर था। देख रहे हो भाई साहब जर्मनी की भूमिका प्रथम विश्व युद्ध को शुरू करने में, बाद में ये चीज समझ में आएगी आपको। देखें तो इटली की विश्वसनीयता संदिग्ध थी। इटली को जो इसमें शामिल किया गया था त्रिगुट में, तो इटली पर लोगों को शक था, जर्मनी को भी शक था। तो इटली की विश्वसनीयता संदिग्ध थी क्योंकि उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? उसका मुख्य उद्देश्य यूरोप में ऑस्ट्रिया हंगरी से कुछ इलाके छीनना। जी हाँ, जिस गुट में शामिल हुआ है उसी गुट में ऑस्ट्रिया हंगरी से कुछ इलाके छीनना और फ्रांस की सहायता से त्रिपोली को जीतना। जबकि फ्रांस कहाँ था भैया? फ्रांस तो इधर था, दूसरे पक्ष में था भैया फ्रांस, ठीक है। तो इटली की विश्वसनीयता पर संदिग्धता थी, यानी कि शक था, इटली पर पूरे तरीके से विश्वास नहीं किया जाता था, किया जा सकता था, क्योंकि इटली क्या चाहता था? इटली क्या चाहता था? यूरोप में ऑस्ट्रिया हंगरी से कुछ इलाके छीनना, इससे इलाके छीनना और इसके साथ जाके मिल जाना और इसके साथ जाके मिलके त्रिपोली को जीतना था। देख रहे हो भाई।
<coughs> अब देखें इस त्रिगुट के विरुद्ध में त्रिगुट बन गया था भैया। त्रिगुट में कौन कौन था? जर्मनी था, इटली था, ऑस्ट्रिया हंगरी था। कौन कौन था भैया? यहीं पे याद हो जाना चाहिए, ऑस्ट्रिया हंगरी, जर्मनी और इटली। अब ये त्रिगुट के विरोध में क्या होता है, ठीक है, त्रिगुट के विरोध में देखें तो फ्रांस, रूस, ब्रिटेन ने, कौन कौन? फ्रांस, रूस और ब्रिटेन कब से कब? 1907 ईस्वी में एक त्रिदेशीय संधि यानी कि ट्रिपल एटेंट बनाई थी, ठीक है। देखें भाई कौन कौन शामिल था त्रिदेशीय में? त्रिदेशीय संधि, त्रिदेशीय संधि किन के बीच हुई थी? त्रिदेशीय संधि जो है किन किन के बीच हुई थी? त्रिदेशीय संधि जो है फ्रांस, रूस और ब्रिटेन के बीच हुई थी, ठीक है। तो त्रिदेशीय में कौन कौन शामिल हो गए थे? त्रिदेशीय में शामिल हो गए थे भाई साहब फ्रांस, रूस, ब्रिटेन। और यहाँ पर त्रिगुट में कौन कौन शामिल था? भाई कंफ्यूज ना होना, इसलिए बार बार आपको लिख के बता रही हूँ। त्रिगुट में कौन कौन शामिल था? त्रिगुट में थे भैया जर्मनी तो शुरू में था ही, ठीक है, शुरुआत तो इसी ने करी थी। उसके बाद भैया ऑस्ट्रिया हंगरी थे, ये दोनों पहले एक ही थे <clears throat> ऑस्ट्रिया हंगरी, इसलिए इनको साथ में लिखा जाता है। और <clears throat> उसके बाद इसमें जुड़ा था इटली। क्लियर हो गई बात? ये चीज आपको आखिरी तक याद रखनी है, आखिरी तक याद रखनी है ये चीज, ठीक है। अब देखें तो यह सामान्य हितों और समझदारी पर आधारित ढोल ढाला गठजोड़ था। जी हाँ, और इन दोनों गुटों की उपस्थिति ने युद्ध की भयावहता को तय कर दिया था। भाई पूरा विश्व जो है दो खेमे में बट गया है। यूरोप के देश कितने खेमे में? दो पार्टी में बट गए हैं, ठीक है, एक दूसरे के शत्रु हो गए हैं। युद्ध तो होना तय है भाई। सैनिक भी बढ़ा लिए सबने, साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा चल ही रही है, गुटों का निर्माण भी हो चुका है, उग्र राष्ट्रवाद की भावना भी जाग गई है लोगों में। तो भाई युद्ध की स्थितियाँ यहीं से अपन को दिखाई देती हैं, ठीक है। अब देखें भैया घटनाक्रम क्या होता है। भाई कारण जान लिया अपन ने, क्या क्या कारण थे। अब क्या घटनाक्रम था प्रथम विश्व युद्ध का, यानी कि 1914 से लेकर 1918 तक के बीच में क्या क्या घटनाएँ घटती हैं उनको देख लेते हैं। देखें भाई <coughs> तो पहली बात क्या कही है, 1914 ईस्वी में प्रारंभ हुए प्रथम विश्व युद्ध के पूर्व के वर्षों में इस तरह से घटनाएँ घटित हो रही थी। देखें भाई जब 1914 में यह युद्ध शुरू हुआ था तब शुरुआती दौर में किस प्रकार की घटनाएँ घटित हो रही थी उनके बारे में देखें तो जैसे मोरक्को का प्रश्न हो या बाल्कन प्रायद्वीप का मुद्दा, ये सभी युद्ध को निकट लाने का कार्य कर रहे थे। मोरक्को का मुद्दा भैया इटली की बात हो रही है, बाल्कन प्रायद्वीप का मुद्दा, बाल्कन क्षेत्र में कई सारे छोटे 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 राज्य समाहित थे, ठीक है। <coughs> तो ये सभी मुद्दे जो है युद्ध को निकट लाने का कार्य कर रहे थे। और 1904 ईस्वी में आपसी समझौते के फलस्वरूप ब्रिटेन को मिस्र में उपनिवेश स्थापित करने की छूट मिली और फ्रांस को क्या मिला? फ्रांस को मिला मोरक्को, ठीक है। उसके बाद देखें इससे जर्मनी को बड़ा क्षोभ हुआ। किससे? किससे क्षोभ हुआ जर्मनी को? कि ब्रिटेन को मिस्र में उपनिवेश स्थापित करने की छूट मिल गई है और फ्रांस को मोरक्को मिल गया है। इससे भाई कौन रूठ गया? जर्मनी रूठ गया। जर्मनी को गुस्सा आई, जर्मनी को बड़ा क्षोभ हुआ। और जर्मनी क्या चाहता है? मोरक्को की स्वतंत्रता की दुहाई दे रहा था कि मोरक्को को आजाद करो, और फ्रांस अपने हित के आगे जो है अंधा बना हुआ था। ठीक है, उसे सिर्फ अपना हित दिख रहा था। और 1911 ईस्वी में, 1911 ईस्वी में फ्रांस ने मोरक्को के अधिकांश भाग पर अधिकार कर लिया और 1904 ईस्वी में ऑस्ट्रिया ने तुर्की पर अपना अधिकार जमा लिया। ऑस्ट्रिया ने किस पर कर लिया? तुर्की पर अधिकार कर लिया। और इस क्षेत्र को सर्बिया भी लेना चाहता था। किसको? तुर्की को सर्बिया भी लेना चाहता था, लेकिन ऑस्ट्रिया ने अधिकार कर लिया तो सर्बिया चिढ़ गया ऑस्ट्रिया से। ठीक है, ध्यान से सुनते जाना, कनेक्ट करते जाना सारी चीजें। फिर देखें, वह बाल्कन क्षेत्र में एक संयुक्त स्लाव राज्य कायम करना चाहता था। ठीक है, इसके लिए उसे रूस का भी समर्थन प्राप्त था और रूस ने ऑस्ट्रिया को युद्ध छेड़ने की धमकी दे दी। रूस ने किसको छेड़ने की धमकी दे दी? ऑस्ट्रिया को युद्ध छेड़ने की धमकी दे दी कि हम भाई आप पर चढ़ाई कर देंगे। इस पर जर्मनी खुलकर ऑस्ट्रिया के पक्ष में आ गया। भाई साहब देख रहे हो कौन किसके पक्ष में किस तरीके से आ रहा है। ठीक है, तो जर्मनी जो है मोरक्को की स्वतंत्रता भी चाहता था। जर्मनी ऑस्ट्रिया के पक्ष में भी आ गया क्योंकि ऑस्ट्रिया का विरोध कौन कर रहा था? रूस कर रहा था। तो इस पर जर्मनी ऑस्ट्रिया के पक्ष में आ गया। अंततः रूस को पीछे हटना पड़ा। रूस जो है पीछे हट गया, लेकिन इस घटना से रूस और जर्मनी में कटुता बढ़ गई। अब बढ़ेगी तो भाई कटुता क्यों नहीं बढ़ेगी? क्योंकि क्योंकि रूस ने ऑस्ट्रिया को युद्ध छेड़ने की धमकी दी थी और जर्मनी खुलकर ऑस्ट्रिया के पक्ष में आ गया था, यानी कि रूस और जर्मनी के बीच तो भाई दुश्मनी बढ़ी जानी है। ठीक है, उसके बाद देखें भाई आगे के नतीजे देखें। साथ ही जर्मनी साथ ही जर्मनी फ्रांस के प्रति उतना ही विषाक्त था। जर्मनी फ्रांस के प्रति भी विषाक्त था। जर्मनी फ्रांस से भी कटुता रखता था और जर्मनी का चांसलर बिस्मार्क फ्रांस को पंगु बना देना चाहता था। ठीक है, फ्रांस को एक तरीके से अपंग बना देना चाहता था, सब कुछ छीन लेना चाहता था कि ये कुछ भी ना कर पाए। ठीक है, फिर देखें भाई जर्मनी का ही बोलबाला दिख रहा है, जर्मनी की भूमिका भी दिख रही है प्रथम विश्व युद्ध को शुरू करने में। ध्यान से देखिएगा, तो उसने फ्रांस के धनी प्रदेश, फ्रांस के धनी प्रदेश किसने? जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क ने, क्योंकि फ्रांस को पंगु बना देना चाहता है तो जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क ने फ्रांस के धनी प्रदेश अल्सास, फ्रांस के धनी प्रदेश कौन से? अल्सास तथा लॉरेन पर अपना अधिकार कर लिया था।
फ्रांस के धनी प्रदेश अल्सास तथा लॉरेन पर अपना जो है अधिकार कर लिया था। और जर्मनी ने मोरक्को में भी फ्रांस का डटकर विरोध किया था, क्योंकि मोरक्को को कौन हड़पना चाहता था? फ्रांस। तो जर्मनी ने मोरक्को में भी फ्रांस का डटकर विरोध किया था और फलतः यह खाई बढ़ती गई। किसके बीच? जर्मनी और फ्रांस के बीच खाई बढ़ती जा रही है और इसने विश्व युद्ध को नजदीक कर दिया। ठीक है, जर्मनी और फ्रांस एकदम विरोधी थे एक दूसरे के। उसके बाद देखें, उसके बाद देखें युद्ध की शुरुआत। भाई साहब युद्ध का आगाज हो चुका है। तो युद्ध की शुरुआत एक मामूली घटना से हुई थी, बहुत ही मामूली घटना से हुई थी, तात्कालिक कारण था वो। भैया ध्यान से सुनना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो युद्ध की शुरुआत एक मामूली घटना से हुई थी। अगर संपूर्ण यूरोप गुटों में ना बटा होता, ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना, अगर पूरा यूरोप गुटों में ना बटा होता, जो कि बट चुका था, ठीक है, एक तरफ जर्मनी, इटली, ऑस्ट्रिया, हंगरी थे, एक तरफ फ्रांस, ब्रिटेन और कौन था, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस थे, ठीक है। तो देखें भाई, युद्ध की शुरुआत एक मामूली घटना से हुई। अगर संपूर्ण यूरोप गुटों में ना बटा होता, अगर संपूर्ण यूरोप गुटों में ना बटा होता और कटुता एवं विद्वेष का माहौल पहले से व्याप्त ना होता, तो शायद यह घटना नहीं हो पाती प्रथम विश्व युद्ध की, ठीक है। <coughs> उसके बाद देखें 28 जून 1914 को, 28 जून 1914 को आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में हत्या हो गई थी। आर्क ड्यूक फर्डिनेंड कौन था? ऑस्ट्रिया का राजकुमार था। कहां का था? ऑस्ट्रिया का राजकुमार था। कौन? Archduke Ferdinand. 28 जून 1914 को आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में हत्या हो गई, ठीक है। और ऑस्ट्रिया ने इस घटना के लिए किसको जिम्मेदार ठहराया? ऑस्ट्रिया ने इस घटना के लिए सर्बिया को जिम्मेदार ठहराया और सर्बिया के समक्ष अपनी कुछ मांगे रखी। ध्यान से सुनिएगा, 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्कड्यूक फर्डिनेंड की हत्या कहां हो गई? बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में हो गई। और ऑस्ट्रिया ने किसको जिम्मेदार ठहराया था? सर्बिया को। लेकिन सर्बिया ने इसे मानने से इनकार कर दिया और सर्बिया के समक्ष जो है इसने मांगे भी रखी। तो सर्बिया ने स्वीकार करने से इनकार कर दिया क्योंकि इसे वह स्वतंत्रता पर कुठाराघात समझता था। फलतः 28 जुलाई 1914 को, फलतः 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ युद्ध की जो है घोषणा कर दी, ठीक है। तो तात्कालिक कारण क्या दिखता है प्रथम विश्व युद्ध का? पहली बात तो यह है कि दुनिया के देश यानी कि यूरोप के देश खेमों में बढ़ चुके हैं, गुटों में बढ़ चुके हैं, ठीक है।
और <clears throat> दूसरी बात क्या हो गई भाई तात्कालिक कारण? ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या 28 जून 1914 को बोस्निया की राजधानी सैराजेवो में कर दी गई, जिसके लिए जिम्मेदार ठहराया सर्बिया को। सर्बिया ने मानने से इनकार कर दिया तो ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर कर दिया आक्रमण। और किस तारीख को, वो तारीख याद रखनी है, 28 जुलाई। एक महीने बाद 28 जून 1914 को हत्या होती है और 28 जुलाई 1914 को एक महीने बाद जो है ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। फिर देखें, रूस ने सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन दिया। रूस ने सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन दिया और युद्ध की तैयारी करने लगा। सर्बिया पर आक्रमण किया है ऑस्ट्रिया ने, सर्बिया की सहायता कर रहा है रूस। तो रूस ने सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन दिया और युद्ध की तैयारी करने लगा। उसके बाद देखें जर्मनी ने, जर्मनी ने 1 अगस्त 1914 को रूस और 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। जर्मनी ने कब कर दी भाई, किसके खिलाफ? 1 अगस्त 1914 को रूस और दो दिन बाद 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। और फ्रांस पर दबाव डालने के लिए क्या बात कही गई है, फ्रांस पर दबाव डालने के लिए जर्मन सेनाएँ 4 अगस्त को बेल्जियम में घुस गईं। किस पर दबाव डालने के लिए? फ्रांस पर दबाव डालने के लिए जर्मन सेनाएँ 4 अगस्त को बेल्जियम में घुस गईं। फिर देखें उसी दिन ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। 4 अगस्त को ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। फ्रांस रूस की तरफ से अब ब्रिटेन शामिल हो चुका है, ठीक है। तो उसी दिन ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी और इस तरह और इस तरह व्यापक रूप धारण करने लगा यह युद्ध। और इसी क्रम में दूसरे देश भी लड़ाई में धीरे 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 शामिल होते गए। इस तरीके से प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ हो जाता है। फिर देखें जापान ने, जापान ने सुदूर पूर्व में जर्मनी के उपनिवेश हथियाने के उद्देश्य से जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। जापान ने क्या किया? जापान ने सुदूर पूर्व में जर्मनी के उपनिवेश हथियाने के लिए, किसके? जर्मनी के उपनिवेश हथियाने के उद्देश्य से जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी, ठीक है। मतलब ये भी मित्र राष्ट्रों की तरफ शामिल हो गया है। कौन? जापान। फिर देखें तुर्की और बुल्गारिया जर्मनी की तरफ हो गए। तुर्की और बुल्गारिया किसकी तरफ हो गए? जर्मनी की तरफ हो गए थे। और त्रिगुट का सदस्य होने के बावजूद इटली कुछ समय तक तटस्थ रहा। अभी तक एंट्री नहीं हुई है, युद्ध में नहीं हुई है। त्रिगुट का सदस्य जरूर है लेकिन इटली की एंट्री अभी दिखाई दी क्या? नहीं दिखाई दी है भैया, तटस्थ रहा है। क्यों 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 क्यों? उसका कारण अपन ने जाना था क्योंकि वो फ्रांस की सहायता से त्रिपोली को जीतना चाहता था जो ऑस्ट्रिया के प्रदेश थे, और ऑस्ट्रिया इनकी तरफ से शामिल है, त्रिगुट में शामिल है ऑस्ट्रिया, हंगरी, जर्मनी और भाई साहब कौन? इटली भी। अभी इटली ने एंट्री नहीं करी है, त्रिगुट का सदस्य पर एंट्री नहीं करी है जर्मनी लोगों की साइड से, ठीक है, तटस्थ है, बीच में है अभी इटली।
तो त्रिकुट का सदस्य होने के बावजूद इटली कुछ समय तक तटस्थ रहा और अंततः वह भी जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी के खिलाफ जो है युद्ध में शामिल हो गया। उसके बाद देखें इस प्रकार इस प्रकार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या युद्ध के तात्कालिक कारण के रूप में सामने आई। तो तात्कालिक कारण के रूप में क्या सामने आता है भैया? युद्ध का तात्कालिक कारण, प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या युद्ध के तात्कालिक कारण के रूप में हमें सामने दिखाई देती है। अब देखें भाई साहब, अब देखें युद्ध का अंत और शांति संधियों की हम बात करें। युद्ध का अंत और शांति संधियाँ, कैसे होता है युद्ध का अंत? देखें 1917 ईस्वी में 1917 ईस्वी में एक और महत्वपूर्ण घटना घटी। कौन सी? 1917 में एक और महत्वपूर्ण घटना घटी, वह था रूस का युद्ध से अलग हो जाना। भाई 1917 में रूस ने पट लिया, अलग हो गया, भाई हमें नहीं लड़ना, ठीक है। रूस युद्ध से अलग हो गया 1917 में और अब तक रूस के 6 लाख से अधिक सैनिक मारे जा चुके थे। तो भाई रूस ने क्या किया, भाई हमें नहीं लड़ना, अब 6 लाख सैनिक हमारे मारे जा चुके हैं, भारी जनधन की हानि हो चुकी है, इससे ज्यादा हानि हम बर्दाश्त नहीं कर पाएँगे, ठीक है। फिर देखें रूस की अर्थव्यवस्था भी अत्यंत दयनीय हो गई थी उस समय। और देखें बोल्शेविक सरकार के सत्ता में आते ही <coughs> इसके नेता लेनिन ने एक विज्ञप्ति जारी करी, ठीक है, जिसमें दूसरे के क्षेत्रों को हथियार बिना और युद्ध के हर्जाने के लिए बिना शांति स्थापित करने के प्रस्ताव रखे गए थे। बोल्शेविक सरकार जैसे ही सत्ता में आई और उसके नेता लेनिन ने एक विज्ञप्ति जारी करी और उस विज्ञप्ति यानी कि नोटिफिकेशन में क्या लिखा कि दूसरे के क्षेत्रों को हथियार बिना और युद्ध के हर्जाने लिए बिना शांति स्थापित करने के प्रस्ताव रखे गए थे कि हथियार के बिना और युद्ध के हर्जा, हर्जाना लिए बिना हम शांति स्थापित करना चाहते हैं। कुछ ऐसी बातें करी गई थी। अब देखें <coughs> इसके बाद देखें यद्यपि ये शर्तें रू ये शर्तें और युद्ध से रूस का हटना उसकी अपनी आंतरिक व्यवस्था की अपरिहार्यता थी, यानी कि उनकी आंतरिक व्यवस्था जो है एकदम ढीली हो गई थी। इसीलिए इस तरीके की शर्तें बोल्शेविक सरकार के, रूस में बोल्शेविक सरकार के आते उनके नेता लेनिन ने इस तरीके की शर्तें रखी थी और रूस युद्ध से हट गया था क्योंकि उनकी आंतरिक व्यवस्था कमजोर हो गई थी भाई साहब। लेकिन जर्मनी ने इसे रूस की कमजोरी माना और कुछ मुश्किल शर्तें रूस के समक्ष रख दी जर्मनी ने, ठीक है। इसके बावजूद भी रूस इसे स्वीकार कर युद्ध से हट गया कि भाई आपकी शर्तें जो हैं हम स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन हमें युद्ध से हटना है, ठीक है। उसके बाद देखें मार्च 1918 में रूस जर्मनी एक शांति संधि हुई। रूस और जर्मनी के बीच शांति संधि होती है भैया, रूस और जर्मनी के बीच एक शांति संधि हुई और रूस पूर्णतः युद्ध से अलग हो गया, ठीक है। अब देखें भैया आगे देखें तो रूस का युद्ध से हट जाने के बाद, रूस का युद्ध से हट जाने के बाद युद्ध समाप्ति की आवाजें उठने लगी। रूस जैसे ही युद्ध से हटा तो युद्ध समाप्ति की आवाजें हर एक देश उठाने लगा कि भाई युद्ध अब खत्म किया जाए, बहुत समय हो गया, बहुत जनधन की हानि हो गई। तो युद्धरत देशों ने, युद्धरत देशों ने प्रकटता तो अपनी इच्छा नहीं जाहिर करी, लेकिन इन देशों की जनता ने युद्ध के खिलाफ आवाज उठानी शुरू कर दी। जो देश युद्ध में लगे हुए थे, युद्ध लड़ रहे थे, उन देशों ने स्पष्ट रूप से तो अपनी इच्छा जाहिर नहीं करी, लेकिन जनता ने, उन देशों की जनता ने युद्ध के खिलाफ जो है आवाज उठानी शुरू कर दी कि जगह-जगह सैनिक विद्रोह होने लगे भैया युद्ध को खत्म करने के लिए, जगह-जगह सैनिक विद्रोह होने लगे। रूस की नई सरकार से पूरे विश्व में, रूस की नई सरकार से पूरे विश्व में आम जनता का जो है मनोबल ऊंचा उठा। उसके बाद देखें, युद्धरत देश की जनता अपनी ही सरकार के खिलाफ आवाज उठाने लगी। युद्धरत देश की जनता क्या करने लगी? अपनी ही सरकार के खिलाफ आवाज उठाने लगी कि भाई क्यों इतना युद्ध लड़ा जा रहा है, आपको तो साम्राज्य विस्तार करना है, वो आपका फायदा है, हम आम जनता क्या करेगी जिसकी जिसकी क्या हो रही है, जन धन की हानि हो रही है, उनकी हालत तहस नहस हो रही है। तो युद्धरत देश की जनता अपनी ही सरकार के खिलाफ जो है आवाज उठाने लगी कि भाई साहब, प्रभु, सरकार, अब युद्ध को बंद किया जाए। ठीक है, अब देखें भाई, <coughs> ध्यान से सुनिएगा एक एक पॉइंट को। जर्मनी के यू नौका नामक पनडुब्बियों ने ब्रिटिश बंदरगाह की तरफ जाने वाले जहाजों को डुबोना शुरू किया। जर्मनी का एक नौका है भैया, पनडुब्बी है, ठीक है, यू नौका नाम की एक पनडुब्बी है जर्मनी के पास में। अब ठीक है, तो जर्मनी ने क्या किया, यू नौका नामक पनडुब्बियों ने ब्रिटिश ब्रिटिश बंदरगाह की तरफ जाने वाले जितने भी जहाज थे उस पनडुब्बी ने उनको डुबोना चालू किया। ठीक है, जिसमें लूसीतानिया नामक जहाज डूब गया। ठीक है, और जो लूसीतानिया नामक जहाज था उसमें अमेरिका में प्रतिक्रिया हुई। लूसीतानिया नामक जहाज को डुबोने से अमेरिका में प्रतिक्रिया हुई, क्योंकि लूसीतानिया नामक लूसीतानिया नामक जो जहाज जर्मनी की पनडुब्बी ने डुबोया था उसमें अमेरिकी नागरिक सवार थे, वही अमेरिका तो विरोध करेगा। ठीक है, फिर देखें अमेरिका के मना करने के बाद भी जब जर्मनी ने अपनी कार्यवाही नहीं रोकी, अमेरिका ने बोला भाई साहब ऐसा ना करें, लेकिन जर्मनी ने अपनी कार्यवाही नहीं रोकी, तब अमेरिका ने क्या किया, 6 अप्रैल 1917 को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। ठीक है, अब अमेरिका की एंट्री हो जाती है भाई साहब युद्ध में। 6 अप्रैल 1917 को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा हो चुकी है। फिर देखें अमेरिका के युद्ध में शामिल होने से, जैसे ही अमेरिका युद्ध में शामिल होता है तो अमेरिका के युद्ध में शामिल होने से युद्ध की स्थिति ही बदल गई।
ठीक है, जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया भाई साहब। अब देखो ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, ये विश्व की महाशक्तियाँ एक तरफ हैं, जर्मनी को घेर के, जर्मनी एक तरफ है, ठीक है। तो जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया और जर्मनी तथा उसके सहयोगी देश, जर्मनी के साथ जिस जितने भी देश थे उनके सहयोगी देशों की धीरे-धीरे हार होने लगी थी। ये बात हो गई। अब देखें भाई, बुल्गारिया में सितंबर, बुल्गारिया जो है सितंबर में युद्ध से अलग हो गया। अब धीरे-धीरे युद्ध से देश जो हैं अलग हो रहे हैं, आत्मसमर्पण कर रहे हैं, अपने को सरेंडर कर रहे हैं। तो बुल्गारिया सितंबर में युद्ध से अलग हो गया। अक्टूबर में तुर्की ने आत्मसमर्पण कर दिया। अक्टूबर में क्या होता है, अक्टूबर में तुर्की भी हट गया भाई साहब, बुल्गारिया हट गया सितंबर में, अक्टूबर में तुर्की भी हट गया, ठीक है। ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी में राजनीतिक असंतोष बढ़ रहा था, जबकि ये एक ही खेमे में थे, एक ही पाले में थे, एक ही गुट में थे, ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी। तो ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी में जो है राजनीतिक असंतोष बढ़ रहा था। और 3 नवंबर 1918 को, कब? 3 नवंबर 1918 को ऑस्ट्रिया तथा हंगरी के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया। बचा कौन भाई साहब, बचा कौन? जर्मनी बचा, ऑस्ट्रिया भी एक तरफ, ठीक है। फिर जर्मनी में एक क्रांति फूट पड़ी और जर्मनी एक गणराज्य बन गया। और जर्मन सम्राट, ध्यान से सुनिएगा, जर्मन सम्राट कैसर विलियम द्वितीय पलायन कर हॉलैंड चला गया। भाई भाग गया जर्मनी का जो सम्राट था कैसर विलियम द्वितीय उस समय, वो भाग गया और जाके कहाँ शरण ले ली भाई? हॉलैंड। हॉलैंड यानी कि जिसको वर्तमान में कहा जाता है नीदरलैंड। हॉलैंड को क्या कहा जाता है वर्तमान में? नीदरलैंड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो कैसर विलियम द्वितीय जर्मनी का सम्राट पलायन करके हॉलैंड भाग गया। अब देखें भाई <coughs> नई जर्मन सरकार ने, अब भाई वो तो भाग गया, नई जर्मन सरकार बनेगी। तो नई जर्मन सरकार ने 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर किए और इस प्रकार युद्ध जो है समाप्त हो गया। कैसर विलियम द्वितीय के हॉलैंड पलायन करते ही एक नई जर्मन सरकार बनती है। तो नई जर्मन सरकार ने भी क्या कहा कि ठीक है भाई, युद्ध विराम संधि पर हम हस्ताक्षर करते हैं। अकेला बच रहा था अब जर्मनी, और जर्मनी के साथ जितने देश थे वो सब धीरे धीरे करके हार रहे थे, क्योंकि दूसरी तरफ विश्व की महाशक्तियां जो हैं युद्ध में शामिल थी, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका, ठीक है। अब <clears throat> ऐसे में, ऐसे में अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने, कहाँ के राष्ट्रपति? अमेरिका के राष्ट्रपति उस समय कौन हुआ करते थे, ध्यान से सुनिएगा। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति कौन हुआ करते थे? Woodrow Wilson. ऐसे में अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने जनवरी 1918 में एक शांति कार्यक्रम प्रस्तुत किया।
जो चौदह सूत्रों के नाम से चर्चित हुआ। जी हाँ, चौदह सूत्री कार्यक्रम किसने प्रस्तुत किया? अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने जनवरी 1918 में एक शांति कार्यक्रम प्रस्तुत किया जो चौदह सूत्रों के नाम से जो है चर्चित हुआ। इसमें इसमें राज्यों के बीच खुली बातचीत चलाना, क्या बात की गई इसमें? राज्यों के बीच खुली बातचीत चलाना, जहाज रानी की स्वतंत्रता, ठीक है। चौदह सूत्री कार्यक्रम में क्या-क्या बातें देखने को मिलती हैं जो उस दौरान उस दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने अपनी बातें चौदह सूत्री कार्यक्रम में जोड़ी थी। देखें भाई कौन-कौन सी बातें मिलती हैं इसमें, क्या-क्या शामिल था। राज्यों के बीच खुली बातचीत चलाना, एक बात, सारी आपको पॉजिटिव बातें मिलेंगी यहाँ पे। जहाज रानी की स्वतंत्रता, हथियारों में कमी, ठीक है, बेल्जियम की स्वतंत्रता, फ्रांस को अल्सास तथा लॉरेन की वापसी, फ्रांस को अल्सास तथा लॉरेन की वापसी, यूरोप में स्वतंत्र राज्यों की स्थापना, सभी राज्यों की स्वतंत्रता की जमानत के लिए अंतरराष्ट्रीय संगठन की स्थापना जैसी बातें शामिल थी। इस तरीके की बातें अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने अपने चौदह सूत्री कार्यक्रम में जोड़ी थी। ठीक है, इस प्रकार शांति संधि में विल्सन के कुछ सूत्रों को भी शामिल किया गया था। <coughs> अब देखें भाई, वर्साय की संधि की बात करते हैं। वर्साय की संधि की बात करते हैं भाई, सब सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। क्यों है ये सबसे इंपॉर्टेंट, आपको आगे जाके समझ में आएगा। तो वर्साय की संधि भाई, प्रथम विश्व युद्ध जैसे ही समाप्त हुआ, जर्मनी हार चुका था, ठीक है, मित्र राष्ट्र जीत चुके थे। कौन? America, Britain, France. अब अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस ने मिलकर के जर्मनी के साथ एक संधि करी, ठीक है, जिसे वर्साय की संधि के नाम से जाना जाता है। वर्साय की संधि के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि यह फ्रांस की जो राजधानी है पेरिस, पेरिस का एक उपनगर है, पेरिस का एक उपनगर है क्या? पेरिस का उपनगर है वर्साय। वहां पर यह सम्मेलन हुआ था, वहां पर जर्मनी ने शांति सम्मेलन में शांति संधियों पर हस्ताक्षर करे थे, इसलिए इसको वर्साय संधि के नाम से जाना जाता है। ये बात क्लियर हो गई कि भाई वर्साय संधि के नाम से क्यों जाना जाता है, क्लियर। तो देखें, जनवरी और जून 1919 के बीच, कब की बात हो रही है? जनवरी और जून 1919 के बीच विजयी शक्तियों यानी कि मित्र राष्ट्र जो राष्ट्र जीत चुके थे, उनका एक सम्मेलन हुआ पेरिस के उपनगर वर्साय में, ठीक है, और फिर बाद में पेरिस में भी हुआ। हालांकि इस सम्मेलन में 27 देश भाग ले रहे थे। इस सम्मेलन में कितने देश भाग ले रहे थे? वर्साय में जो सम्मेलन आयोजित हुआ था, 27 देश भाग ले रहे थे, लेकिन तीन देश, तीन देश कौन कौन से तीन देश? ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ही निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। 27 देश भाग ले रहे थे, लेकिन जो ब्रिटेन और फ्रांस अमेरिका थे, ब्रिटेन फ्रांस और अमेरिका थे, वो ही इसमें अपनी निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। उसके बाद देखें, अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, तीन देशों के तीन नेता, अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लीमेंसो। ये ही तीन प्रमुख व्यक्ति थे जो शांति संधि की शर्तें तय कर रहे थे। ठीक है, शांति संधि की शर्तें तय कर रहे थे और पराजित राष्ट्र, जो राष्ट्र हार चुके थे प्रथम विश्व युद्ध में, उन पर उनके मत्थे इन संधियों को मढ़ रहे थे। क्लियर हो गई बात? अब देखें आगे, अब देखें सम्मेलन में पराजित राष्ट्रों को, ध्यान से सुनिएगा, सम्मेलन में पराजित राष्ट्रों को कोई महत्व नहीं दिया गया। जो सम्मेलन आयोजित किया गया था उसमें पराजित राष्ट्रों को कोई महत्व नहीं दिया गया। 27 देश भाग ले रहे थे, लेकिन शांति की संधि ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ही तय कर रहे थे। कोई महत्व नहीं दिया हारे हुए देशों को, और रूस को भी, रूस को भी इस शांति संधि की प्रक्रिया से बाहर रखा गया था। ठीक है, अब देखें भाई, मुख्य संधि जो होती है वो होती है जर्मनी के साथ, और कब होती है? 28 जून 1919 को होती है। मुख्य संधि किसके साथ होती है? जर्मनी के साथ। ध्यान रखिएगा, वर्साय की संधि किसके साथ करी गई? जर्मनी के साथ। कब? 28 जून 1919 को करी गई। और इसे किस संधि के नाम से जाना जाता है? इसे वर्साय की संधि के नाम से जाना जाता है। तो वर्साय की संधि जर्मनी के साथ 28 जून 1919 को की गई। ठीक है, फिर देखें, पराजित जर्मनी को संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया। जर्मनी हार चुका था और जर्मनी को शांति संधि की शर्तों पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया। और संधि में, संधि में जर्मनी को युद्ध का जिम्मेदार ठहराया गया था। उस संधि में स्पष्ट लिखा था कि भाई युद्ध का जिम्मेदार जर्मनी है। बिल्कुल था, अपन ने देखा अभी शुरू में देखा। उसके बाद देखें, फ्रांस को अल्सास लॉरेन का क्षेत्र जो है वापस दे दिया। जो जर्मनी ने फ्रांस का क्षेत्र छीना था अल्सास लॉरेन, वो फ्रांस को वापस दे दिया। ठीक है, फिर देखें भाई जर्मनी की सार क्षेत्र की, अब भाई जर्मनी से क्या छीना जा रहा है? एक तो जर्मनी हार गया है और शांति संधि में क्या-क्या लिखा है वो बातें अब ध्यान से सुनिएगा कि जर्मनी के साथ किस तरीके का व्यवहार किया जा रहा है। अब कौन-कौन सी बातें लिखी हैं वर्साय संधि की शर्तों में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इन पे। <coughs> जर्मनी की सार क्षेत्र की कोयला खदानों को, जर्मनी की में एक क्षेत्र है सार क्षेत्र, वहां पे है कोयला खदान है, तो जर्मनी की सार क्षेत्र की कोयला खदानों को 15 वर्ष के लिए फ्रांस को दे दिया। ठीक है, और इसका प्रशासन राष्ट्र संघ के अधीन कर दिया। राष्ट्र संघ बनाया गया था भाई, किसके लिए बनाया गया था राष्ट्र संघ? राष्ट्र संघ बनाया गया था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान शांति स्थापित करने के लिए। ठीक है, तो जर्मनी की सार क्षेत्र की कोयला खदानों को 15 वर्ष के लिए फ्रांस को दे दिया था और इसका प्रशासन राष्ट्र संघ के अधीन कर दिया गया। इसके बाद देखें, जर्मनी को अपने युद्ध पूर्व क्षेत्र का कुछ भाग डेनमार्क, बेल्जियम, पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया को भी देना पड़ा था। जर्मनी को अपने युद्ध पूर्व क्षेत्र का भाग ठीक है, किसको देना पड़ा? यानी कि वो सिर्फ जर्मनी का था, जर्मनी ने दूसरे देशों से नहीं छीना था, तो डेनमार्क को देना पड़ा, बेल्जियम को देना पड़ा, पोलैंड को देना पड़ा और चेकोस्लोवाकिया को भी देना पड़ा। ठीक है, जर्मनी से अब चीजें छीनी जा रही हैं भाई साहब। ठीक है, और राइन नदी घाटी को, जी हाँ जर्मनी में है राइन नदी और महत्वपूर्ण व्यापारिक नदी के नाम से जाना जाता है इस नदी को। तो राइन नदी को घाटी क्षेत्र को सेना रहित करने का फैसला किया गया कि राइन नदी का जो घाटी क्षेत्र है वहां पर अब जर्मनी की सेना नहीं रहेगी। ठीक है, और संधि के तहत जर्मनी की सेना एक लाख तक सीमित कर दी। जर्मनी के पास जो कई लाखों में सेना हुआ करती थी, तो संधि में लिख दिया, एक शर्त लिख दी कि जर्मनी अब एक लाख से ज्यादा सैनिक अपने पास नहीं रख सकती। ठीक है, इससे वायुसेना और पनडुब्बियां रखने के अधिकार भी छीन लिए भाई साहब। ठीक है, जिस जर्मनी ने यू नौका से कई सारी जहाजें नौकाएं डुबोई थी, अमेरिका का लुसितानिया नामक जहाज भी डुबोया था जिसमें अमेरिका के नागरिक थे। भाई जर्मनी ने भी उत्पाद मचाया था, तो अब भाई लाओ, जिन जिन चीजों से तुमने युद्ध चालू किया है, जिन जिन चीजों से परेशान किया है, लाओ, सब लाओ। तो इससे वायुसेना और पनडुब्बियां रखने के अधिकार भी जर्मनी से छीन लिए गए थे। ठीक है, <coughs> अब देखें भाई, जर्मनी को सारे उपनिवेश, जर्मनी के सारे उपनिवेश यानी कि जर्मनी ने जो जो प्रदेश जीते थे, ठीक है, जिन जिन जहां जहां अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित किया था, तो जर्मनी के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों ने जो है आपस में बांट लिए। ठीक है, टोगा कैमरून को ब्रिटेन और फ्रांस ने आपस में बांट लिया। टोगा और कैमरून को किसने बांट लिया? जो जर्मनी ने पहले जीता था, जिन पर जर्मनी का औपनिवेशिक शासन हुआ करता था, तो उनमें से टोगा और कैमरून को ब्रिटेन और फ्रांस ने आपस में बांट लिया। फिर देखें, दक्षिण पश्चिम अफ्रीका और पूर्वी अफ्रीका में स्थित जर्मन उपनिवेश, दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में जो जर्मनी के उपनिवेश थे और पूर्वी अफ्रीका में जो जर्मनी के उपनिवेश थे, उनको ब्रिटेन, बेल्जियम, दक्षिण अफ्रीका और पुर्तगाल को दे दिए गए। ठीक है, उसके बाद देखें प्रशांत क्षेत्र में स्थित उसके उपनिवेश, प्रशांत क्षेत्र में जो जर्मनी के उपनिवेश थे तथा चीन में जो उपनिवेश थे, उनके सारे अधिकार क्षेत्र किसको दे दिए? जापान को दे दिए। ठीक है, इस तरीके से हर जगह हर एक औपनिवेशिक शासन जर्मनी से छीनकर अलग-अलग राष्ट्रों को दे दिए जा रहे थे उस दौरान पे। अब देखिएगा आगे, युद्ध के दौरान चीन, युद्ध के दौरान चीन मित्र राष्ट्रों का सहयोगी था। युद्ध के दौरान चीन किसका सहयोगी था? युद्ध के दौरान चीन जो है मित्र राष्ट्रों का सहयोगी था और पेरिस सम्मेलन में, पेरिस सम्मेलन में उसका प्रतिनिधि भी शामिल हुआ। युद्ध के दौरान चीन मित्र राष्ट्रों का सहयोगी था और पेरिस सम्मेलन में उसका प्रतिनिधि भी शामिल हुआ।
उसके बाद देखें, परंतु जर्मनी के अधिकार या नियंत्रण करने वाले चीनी क्षेत्र चीन को नहीं लौटाए गए, बल्कि वे जापान को दे दिए गए। जर्मनी के अधिकार या नियंत्रण वाले चीनी क्षेत्र चीन को नहीं लौटाए, वो जापान को दिए गए। अभी अपन ने देखा, ठीक है। और युद्ध में मित्र राष्ट्रों को जो हानि और क्षति हुई थी, जी हाँ, ये Germany, Britain, sorry Britain, France, Japan, रूस, अमेरिका, इनको जो क्षति हुई थी उसका हर्जाना भी कौन भरेगा? जर्मनी भरेगा। और हर्जाना देखना कितना खतरनाक होता है अब। तो युद्ध में मित्र राष्ट्रों को जो हानि और क्षति हुई थी उसका हर्जाना भी जर्मनी को भरना था। और इसके लिए कितनी राशि थी भैया? छह अरब, ध्यान से सुनिएगा, छह अरब दस करोड़ पौंड, छह अरब दस करोड़ पौंड की भारी रकम निश्चित करी गई थी जो कि जर्मनी को भरनी थी। क्यों? क्योंकि उस युद्ध में जो मित्र राष्ट्रों को हानि हुई थी उसका हर्जाना भरना था, छह अरब दस करोड़ पौंड का भारी जुर्माना। इस तरीके से जर्मनी पर वर्साय की संधि के तहत इस प्रकार की कुछ शर्तें निर्धारित करी गई, जर्मनी के उस पर हस्ताक्षर कराए गए और जर्मनी से वापस सब चीजें छीनी जा रही थी और युद्ध के, युद्ध का हर्जाना भी इससे भरवाया जा रहा था। फिर देखें, जर्मनी के सहयोगियों के साथ अलग संधियाँ करी गई। ये तो जर्मनी के साथ संधियाँ हुई थी भाई साहब, वर्साय की संधि। जो जर्मनी के सहयोगी थे उनके साथ अलग संधियाँ करी, उनको भी लपेटे में लिया भाई, ठीक है। तो जर्मनी के सहयोगियों के साथ अलग संधियाँ की गई, ऑस्ट्रिया हंगरी को विभाजित कर दिया। जो ऑस्ट्रिया हंगरी एक थे उनको अलग कर दिया, भाई साहब अब तुम दोनों अलग, ठीक है। तो ऑस्ट्रिया हंगरी को जो है विभाजित कर दिया गया और ऑस्ट्रिया को कहा गया, ऑस्ट्रिया से कहा गया कि वह हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया और पोलैंड की स्वाधीनता को मान्यता दे दे। ऑस्ट्रिया से कहा हंगरी को आजाद कर दो, चेकोस्लोवाकिया को आजाद कर दो, युगोस्लाविया को आजाद कर दो, पोलैंड को आजाद कर दो, इनकी स्वाधीनता को मान्यता दे दो, ठीक है। उसे अपने क्षेत्र भी इन देशों को और इटली को देने पड़े। किसे? उसे अपने क्षेत्र भी इन देशों को और इटली को देने पड़े और बाल्कन क्षेत्र में अनेक परिवर्तन करे गए, ठीक है। अनेक राज्य बनाए गए, अनेक राज्य बनाए गए और उनके बीच भूभागों का हस्तांतरण किया गया और बाल्टिक राज्य जो रूसी साम्राज्य के भाग थे उनको स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। यानी कि देशों को अब अपना अपना शासन चलाने की बात कही जा रही है, धीरे धीरे देशों को स्वतंत्र करने की बात इन शांति संधि की शर्तों के तहत की जा रही है। लेकिन बाद में देखना, अभी तो सब अच्छा लग रहा है, बाद में देखना, बाद में मजा आएगी, बाद में मजा आएगी। बाद में क्या होता है कि शांति शर्तें, शांति संधि की शर्तें कब तक कायम रहती हैं। क्लियर हो रही है बात? चलिए तो देखते हैं आगे।
अब देखें भाई तुर्की के साथ क्या संधि करी जाती है और तुर्की का क्या हाल होता है। तो देखें तुर्की के साथ की गई संधि में तुर्की साम्राज्य को पूरी तरीके से छिन्न भिन्न कर दिया भाई साहब। फिर देखें ब्रिटेन को फिलिस्तीन, ब्रिटेन को फिलिस्तीन और मेसोपोटामिया जो कि इराक का एक शहर था वो दे दिए गए और फ्रांस को क्या दे दिया गया? सीरिया। भाई साहब तुर्की का जितना भी एरिया था या <coughs> तुर्की का जहां जहां भी शासन था वो सारे एरिया लेके किसको दे दिए गए भाई? ब्रिटेन और फ्रांस को दे दिए गए। ब्रिटेन को जो है फिलिस्तीन और मेसोपोटामिया जो कि इराक का एक शहर है वो दे दिया और फ्रांस को क्या दे दिया भैया? फ्रांस को दे दिया सीरिया। उसके बाद देखें क्षेत्रों और देशों का यह हस्तांतरण, क्षेत्रों और देशों का यह हस्तांतरण जिस व्यवस्था के तहत किया जा रहा था, जैसे कि तुर्की के साथ जो संधि की गई थी और तुर्की साम्राज्य को छिन्न भिन्न कर दिया था, उसमें ब्रिटेन को, ब्रिटेन को फिलिस्तीन, मेसोपोटामिया दे दिए गए थे और फ्रांस को सीरिया दे दिया। ये क्या है? क्षेत्रों और देशों का हस्तांतरण है। तो ये हस्तांतरण, क्षेत्रों और देशों का हस्तांतरण जिस व्यवस्था के तहत किया जा रहा था उसे क्या कहा गया? उसे शासन देश या मैंडेट व्यवस्था कहा गया। कौन सी व्यवस्था? शासन देश व्यवस्था या मैंडेट व्यवस्था कहा गया। उसके बाद देखें सिद्धांत रूप में शासन देश यानी कि मैंडेट जाने वाली शक्तियां अर्थात ब्रिटेन और फ्रांस को इन देशों का शासन जो है चलाना था। कौन चलाता भाई? जो मैंडेट देश कहे गए थे जिनका हस्तांतरण किया गया था उनका शासन अब कौन चलाता भाई? जिसके पास गए हैं वही चलाता, यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस। उसके बाद देखें भाई साहब <coughs> वास्तव में उनका शासन उपनिवेशों की तरह किया जाने लगा। जो चीजें, जो देश, जो क्षेत्र किसके कब्जे में पहुंचे, किसके कब्जे में? ब्रिटेन और फ्रांस के कब्जे में पहुंचे, उनका शासन किस तरीके से किया जाने लगा? उनका शासन उपनिवेशों की तरह किया जाने लगा। और तुर्की के क्षेत्र का अधिकांश भाग, तुर्की के क्षेत्र का अधिकांश भाग जो है यूनान और इटली को दे दिया गया। तुर्की के क्षेत्र का अधिकांश भाग जो है यूनान को दे दिया और इटली को दे दिया गया और खुद तुर्की को एक छोटा सा राज्य बनाने का निर्णय लिया गया कि तुर्की को भैया अब एक छोटा सा राज्य हम बना देंगे, ठीक है। उसके बाद देखें शांति संधियों का एक प्रमुख अंग था राष्ट्र संघ। जी हाँ, इन शांति संधियों के प्रमुख एक संघ के रूप में हमें किसकी भूमिका दिखाई देती है? राष्ट्र संघ यानी कि लीग ऑफ नेशंस का प्रसंविदा दिखाई देता है। उसके बाद देखें तो अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन के चौदह सूत्री सिद्धांतों में भी इसकी चर्चा जो है की गई थी। उसके बाद देखें इसके क्या उद्देश्य थे भैया, इसके क्या उद्देश्य थे जो राष्ट्र संघ था कि शांति और सुरक्षा बनाए रखना, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का शांतिपूर्ण निपटारा करना, जो भी अन्य देशों के बीच, कई देशों के बीच जितने भी अंतर्राष्ट्रीय विवाद हैं, अंतर्राष्ट्रीय झगड़े हुए हैं प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, उनके बीच उनके बीच के झगड़ों का निपटारा करना, शांति बनाए रखना, सुरक्षा करना और सदस्य देशों को युद्ध का सहारा ना लेने के लिए बाध्य करना। ठीक है, जो राष्ट्र संघ के सदस्य देश हैं, जो राष्ट्र संघ के सदस्य देश हैं, उनसे ऐसी गुजारिश करी गई कि अब आप <coughs> जो है युद्ध का सहारा नहीं लेंगे। इसके बाद देखें, इसका एक महत्वपूर्ण प्रावधान, इसका एक महत्वपूर्ण प्रावधान प्रतिबंधों से संबंधित था। इसके अनुसार इसके अनुसार किसी भी आक्रमणकारी देश के खिलाफ आर्थिक और सैनिक कार्रवाई करना जो है शामिल था। क्या बात कही गई है? इसके एक महत्वपूर्ण प्रावधान के रूप में हमें क्या देखने को मिलता है कि इसके एक महत्वपूर्ण प्रावधान प्रतिबंधों से संबंधित था और इसके अनुसार इसके अनुसार यानी कि राष्ट्र संघ के अनुसार किसी भी आक्रमणकारी देश के खिलाफ आर्थिक और सैन्य कार्रवाई करना शामिल था। उसके बाद देखें, इसके प्रावधानों में सदस्य राष्ट्रों के श्रमिकों की दशा, यानी कि जो राष्ट्र संघ के सदस्य देश हैं उनके श्रमिकों की दशा और सामाजिक स्थिति को सुधारने के उपायों को जो है इसमें शामिल किया गया था। यहाँ तक की बातें क्लियर हुई? अगर यहाँ तक की बातों में किसी भी तरीके की समस्या हो फटाफट से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। तो ये सब बातें हो रही हैं भाई सब राष्ट्र संघ के बारे में। जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध के बाद विश्व में शांति स्थापित करने के लिए, अंतर्राष्ट्रीय मामलों को सुलझाने के लिए, अंतर्राष्ट्रीय विवादों को सुलझाने के लिए एक नई संस्था का उदय होता है जिसका नाम है राष्ट्र संघ। जी हाँ, राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी जिसके उद्देश्य इस प्रकार से आपके सामने बताए गए हैं। अब अपन चलते हैं आगे। अब देखें, युद्ध और शांति संधियों के परिणाम, युद्ध और शांति संधियों के परिणाम क्या देखने को मिलते हैं। देखिए भाई, अब तक के हुए युद्धों में प्रथम विश्व युद्ध सबसे भयावह था। अब तक जितने भी युद्ध हुए थे, ठीक है, अब तक जितने भी युद्ध हुए थे उनमें प्रथम विश्व युद्ध सबसे भयावह था, सबसे भयानक था, सबसे खतरनाक था और इसकी बर्बादी, इसकी इसकी व्यापकता और बर्बादी जो थी बहुत ही त्रासदीपूर्ण थी। ठीक है, फिर देखें विभिन्न अनुमानों के अनुसार भाई युद्ध और शांति संधियों के परिणाम देख रहे हैं कि जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसके क्या परिणाम देखने को मिलते हैं और जो शांति संधि करी गई थी उसके क्या परिणाम देखने को मिलते हैं। तो देखें विभिन्न अनुमानों के अनुसार लगभग 45 करोड़ लोग, कितने लोग, 45 करोड़ लोग इस विश्व युद्ध से प्रभावित हुए थे। उसके बाद देखें तो लड़ाई में या अन्यथा मरने वालों की संख्या कितनी थी, 90 लाख बतलाई जाती है। मरने वालों की संख्या इस युद्ध में कितनी बताई जाती भाई साहब, 90 लाख, एक करोड़ में मात्र 10 लाख कम, 90 लाख लोग मारे गए थे, जो युद्ध में भाग लेने वालों की संख्या का लगभग सातवां भाग है। यानी कि 90 लोग मारे गए हैं, यानी कि लगभग 630 लाख लोगों ने, कितने? 630 लाख लोगों ने जो है भाग लिया था, ठीक है, क्योंकि ये सातवां भाग है, यानी कि 630 लाख लोगों ने भाग लिया था। 630 लाख का सातवां भाग कितना होता है? 90 लाख। तो 90 लाख लोग जो है इसमें मारे गए थे। आगे देखें भाई, आगे देखें, लाखों लोग जो है इस युद्ध में अपंग हो गए, लाखों लोग अपंग हो गए। हवाई हमलों, अकालों और महामारियों से भारी संख्या में असैनिक लोग मारे गए। लाखों लोग अपंग हो गए, विकलांग हो गए, ठीक है। हवाई हमलों, अकालों, महामारियों से भी भारी संख्या में जो सैनिक नहीं थे, असैनिक थे, सैनिकों के अलावा भी लोग मारे गए, ठीक है, जिन्होंने युद्ध में भाग नहीं लिया था उनको हवाई हमलों के द्वारा मारा गया, अकाल से मर गए, भुखमरी से पीड़ित होके मर गए, महामारी से मर गए। और विभिन्न देशों की विभिन्न देशों की राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई। इससे अनेक सामाजिक समस्याएँ जो है खड़ी हुई। विभिन्न देशों की राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई, जिससे अनेक सामाजिक समस्याएँ हमें देखने को मिलती हैं। आगे देखें, नई राजनीतिक व्यवस्था का उदय हमें दिखाई देता है। नई राजनीतिक व्यवस्था का उदय तो प्रथम विश्व युद्ध और इसके बाद संपन्न शांति संधियों ने अनेक देशों की राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन किया। किस प्रकार का परिवर्तन किया इसको भी अपन जानते हैं। नई राजनीतिक व्यवस्था का उदय हमें किस रूप में देखने को मिलता है? तो प्रथम विश्व युद्ध और इसके बाद जो शांति संधियाँ संपन्न हुई उससे अनेक देशों की राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन देखने को मिलता है। कई राजतंत्र नष्ट हो गए। क्या परिवर्तन देखने को मिलता है? पहला परिवर्तन देखने को मिलता है कि कई राजतंत्र नष्ट हो गए और कई देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था का उदय हुआ। जहाँ पर वंशों से राजाओं का शासन चला आ रहा था, उन राजाओं का शासन खत्म हो गया और लोकतांत्रिक व्यवस्था का जो है उदय हुआ। यानी कि दुनिया के कई सारे देशों में, और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में दुनिया के लगभग सौ से ज्यादा देशों में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था हमें दिखाई देती है। और नई साम्यवादी सरकार से विश्व जनमत जो है रूबरू हुआ। ये बात होती है। फिर देखें भाई, और क्या राजनीतिक परिवर्तन देखने को मिलते हैं। तीन शासक वंश जो हैं नष्ट हो गए। कौन कौन से थे वो? तीन शासक वंश नष्ट हो गए, जैसे कि रूस का रोमानोव शासन, रूस का कौन सा शासन? रूस का रोमानोव शासन, जर्मनी का होहेनज़ोलर्न, ठीक है, रूस का रोमानोव, रूस का रोमानोव, ठीक है, याद हो जाएगा ऐसे, रूस का रोमानोव, जर्मनी का होहेन जोर, जो होहेनज़ोलर्न, ठीक है, जर्मनी का जोलर्न, होहेनज़ोलर्न, रूस का रोमानोव, और ऑस्ट्रिया हंगरी का हंगरी, हंगरी, हंगरी हैप्सबर्ग, हंगरी का हैप्सबर्ग, ठीक है। तो रूस का रोमानोव, जर्मनी का जोरलन, जोलर्न, होहेनज़ोलर्न, जोलर्न, और ऑस्ट्रिया हंगरी का हैप्सबर्ग, हंगरी हैप्सबर्ग के शासक वंश जो है समाप्त हो गए।
तो तीन शासक वंश यानी कि रूस का, जर्मनी का और ऑस्ट्रिया हंगरी का जो है शासक वंश ये नष्ट हो गए। उसके बाद देखें, युद्ध के कुछ समय बाद ही, परिणामों की बात हो रही है, युद्ध के कुछ समय बाद ही तुर्की में उस्मानिया वंश का शासन समाप्त हो गया। तुर्की में किस वंश का शासन समाप्त हो गया? उस्मानिया वंश का शासन हुआ करता था, तो तुर्की में उस्मानिया वंश का शासन समाप्त हो गया। ऑस्ट्रिया हंगरी जो पहले एक हुआ करते थे, तो ऑस्ट्रिया और हंगरी दो अलग-अलग स्वतंत्र राष्ट्र बन गए। उसके बाद देखें चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया और युगोस्लाविया स्वतंत्र देशों के रूप में उभरे। चेकोस्लोवाकिया और युगोस्लाविया एक स्वतंत्र देश बनकर सभी के सामने आए और पोलैंड भी स्वतंत्र देश के रूप में आया। कौन-कौन स्वतंत्र देश के रूप में कौन-कौन सामने आता है? चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया और पोलैंड। क्लियर हो रही है बातें? फिर देखें अगली बात क्या देखने को मिलती है। अगली बात देखने को मिलती है कि यूरोप का वर्चस्व समाप्त हो गया। यूरोप का वर्चस्व समाप्त हुआ और संयुक्त राज्य अमेरिका जो है, संयुक्त राज्य अमेरिका जो है विश्व शक्ति बनकर सबके सामने उभरा। यूरोप जो कि सबसे शक्तिशाली माना जाता था उस समय, सब जगह इसने अपने क्या औपनिवेशिक शासन स्थापित करके रखे थे। तो यूरोप का उस समय जो है प्रथम विश्व युद्ध के बाद और शांति संधियाँ होने के बाद यूरोप का वर्चस्व, जो यूरोप का एकाधिकार हर जगह चलता था, यूरोप का राज चलता था, वो खत्म हो गया भाई साहब। और संयुक्त राज्य अमेरिका, कौन? संयुक्त राज्य अमेरिका जो है एक विश्व शक्ति के रूप में हमारे सामने आता है और उसने सैनिक और आर्थिक दृष्टि से यूरोप को पीछे छोड़ दिया। किसने? अमेरिका ने। अमेरिका ने सैनिक दृष्टि से भी और आर्थिक दृष्टि से भी यूरोप को पीछे छोड़ दिया और अमेरिका विश्व विश्व शक्ति बनके पूरे विश्व के सामने आया। उसके बाद देखें अगली बात देखें, कुछ ही समय बाद विश्व रंगमंच पर सोवियत रूस भी, कुछ समय बाद विश्व रंगमंच पर सोवियत रूस भी विश्व शक्ति के रूप में आया। यानी कि दो नई विश्व शक्तियाँ हमें देखने को मिलती हैं, एक अमेरिका और दूसरा रूस। तो अमेरिका <coughs> सॉरी कुछ ही समय बाद विश्व रंगमंच पर सोवियत रूस भी विश्व शक्ति के रूप में सामने आया और एशिया और अफ्रीका के देशों में चल रहे, ध्यान से सुनिएगा, एशिया और अफ्रीका के देशों में चल रहे स्वाधीनता आंदोलन को भी बल मिला। जी हाँ, जब हम भारत में राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो भारत में राष्ट्रवाद का <coughs> उदय हमें कब से दिखाई देता है? जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होता है, जब गांधी जी भारत आते हैं 1915 में जब गांधी जी भारत आते हैं, उसी दौरान भारत में भी राष्ट्रवाद का उदय दिखता है। यानी कि यहाँ पे क्या बात कही गई है कि एशिया और अफ्रीका के देशों में चल रहे स्वाधीनता आंदोलन को बल मिला। एशिया में ही भैया भारत है, भारत किस महाद्वीप में? एशिया में। तो उसी समय, उसी समय जब विश्व रंगमंच पर नई नई चीजें निकल के आ रही थी, राष्ट्रवाद की बातें यूरोप में तो हो चुकी थी, उसके बाद भारत में राष्ट्रवाद की बातें आ रही थी। कब आ रही थी? भारत में भी स्वाधीनता की लहर तेजी से कब जागी थी? जब यह प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। बात हो रही है क्लियर? तो देखें भाई आगे क्या नई बात सीखने को मिलती है।
अब यूरोप जो है भाई धराशायी हो चुका है एक तरीके से, यूरोप का वर्चस्व खत्म हो चुका है, अमेरिका और रूस विश्व शक्ति के रूप में विश्व रंगमंच पर आ चुके हैं। ठीक है, तो यूरोप की श्रेष्ठता का दावा, यूरोप की श्रेष्ठता का दावा यानी कि यूरोप अपने आप को सबसे शक्तिशाली और श्रेष्ठ समझता था। अब जब ये युद्ध हुआ तो यूरोप की श्रेष्ठता का दावा खत्म हो गया भाई साहब। तो यूरोप की श्रेष्ठता का दावा इस युद्ध से धूमिल हुआ क्योंकि क्योंकि साम्राज्यवादी यूरोप, साम्राज्यवादी यूरोप यानी कि यूरोप हर जगह अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहता था, क्योंकि साम्राज्यवादी यूरोप सदैव इस प्रचार को हवा देता था कि यूरोप और यूरोपीय लोग श्रेष्ठ हैं, लेकिन यूरोप की श्रेष्ठता का दावा धूल में मिल गया था। उसके बाद देखें रूस जापान का, रूस जापान का 1905 का युद्ध, कब का? रूस जापान का 1905 का युद्ध, और इसमें रूस की पराजय, ठीक है ध्यान से सुनिएगा, रूस जापान के बीच एक 1905 में युद्ध हुआ था। जी हाँ, रूस जापान के बीच कब युद्ध हुआ था? 1905 में एक युद्ध हुआ था रूस और जापान के बीच, और इसमें रूस जो है भाई साहब हार गया था। ठीक है, तो इसमें रूस की पराजय से यह मिथक भी टूटा। ठीक है, और साथ ही एशिया और अफ्रीका के देशों में स्वाधीनता आंदोलन जो है तीव्र हो गए थे, यानी कि यूरोप की जो श्रेष्ठता थी वो धीरे धीरे धूल में मिलती जा रही थी। फिर देखें द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि, यहाँ तक अपन ने क्या-क्या देख लिया? प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि देख ली, प्रथम विश्व युद्ध के कारण देख लिए, उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध के का पूरा घटनाक्रम देखा, फिर <coughs> प्रथम विश्व युद्ध के बाद कौन-कौन सी शांति संधियां करी गई वो देखी, फिर उसके बाद हमने अभी देखा कि प्रथम विश्व युद्ध के और शांति संधियों के क्या परिणाम देखने को मिलते हैं। अब बात आती है भाई साहब द्वितीय विश्व युद्ध की। तो द्वितीय विश्व युद्ध कैसे चालू हुआ उसकी पृष्ठभूमि के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखें द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि। तो सबसे पहले देखें प्रथम विश्व युद्ध की भयावहता और व्यापकता से लोग आक्रांत थे। जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, ठीक है, जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसकी भयावहता और व्यापकता से लोग जो है आक्रांत थे, और सभी राष्ट्र क्या चाहते थे कि भविष्य में ऐसा युद्ध ना हो। भविष्य में किसी ऐसे युद्ध की कल्पना से भी लोग डरते थे, क्योंकि इतना भीषण और भयानक युद्ध हुआ था, जन और धन दोनों की हानि हुई थी। और इसके लिए, इसके लिए भैया अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी बनाया गया था। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाया था, राष्ट्र संघ बनाया था, लेकिन वर्साय और पेरिस की संधियों ने क्या किया भैया? वर्साय और पेरिस की संधियों ने अगले विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार कर दी थी, क्योंकि वर्साय की संधि में, पेरिस की संधि में बातें ही ऐसी करी गई थी। ठीक है, जिसने क्या किया, द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार कर दी थी। यानी कि जिस राष्ट्र संघ का निर्माण प्रथम विश्व युद्ध जैसा कोई युद्ध ना हो, या प्रथम विश्व युद्ध में शांति बनी रहे, प्रथम विश्व युद्ध के बाद पूरे विश्व में शांति बनी रहे, इसलिए राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी, लेकिन भाई इन संधियों ने राष्ट्र संघ को असफल बना दिया एक तरीके से। राष्ट्र संघ भी नाकाम हो गया था कि भाई संधि जो है, शांति संधियाँ जो हैं स्थापित करी गई हैं, लेकिन उनमें शर्तें ऐसी रखी गई थी कि जो पराजित राष्ट्र थे, जो देश हार गए थे, ठीक है, वो भाई संतुष्ट नहीं थे उन सब चीजों से, उन पर भारी जुर्माना थोपा गया था, जैसे कि जर्मनी पर। तो भैया द्वितीय विश्व युद्ध तो होना ही था, यानी कि राष्ट्र संघ जिस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना करी गई थी पूरे विश्व में शांति कायम करने में, वो भी असफल हो गया था द्वितीय विश्व युद्ध को रोकने में। अब देखें जिस तरह से जिस तरह से पराजित राष्ट्रों पर निर्णय थोपे गए थे, जिस तरह से पराजित राष्ट्रों पर निर्णय थोपे गए थे, उनका अपमान किया गया था। इससे यही स्पष्ट था कि अगला विश्व युद्ध तो भाई साहब होकर रहेगा, और हुआ भी। ठीक है, ये बात हुई भैया पृष्ठभूमि की बात कर रहे हैं द्वितीय विश्व युद्ध की। फिर देखें अगली बात क्या कही जाती है यहाँ पर, यद्यपि इतना शीघ्र इसकी शुरुआत हो जाएगी इसकी कल्पना शायद किसी को नहीं थी। प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ था? 1918 में। और द्वितीय विश्व युद्ध कब चालू हो गया था? उन्नीस सौ उनतालीस में। ठीक है, यानी कि लगभग आपके 20 सालों के बाद, लगभग 20-21 सालों के बाद ही कब कौन सा युद्ध चालू हो गया? दूसरा विश्व युद्ध। तो इतने जल्दी इतने भयानक युद्ध की कल्पना पूरे विश्व ने करी नहीं थी कि इतने जल्दी ये युद्ध चालू हो जाएगा। आपको लग रहा होगा कि भाई 20 साल बाद हुआ है, लेकिन हुआ क्या है? विश्व युद्ध हुआ है। विश्व युद्ध में पूरे विश्व को हानि हुई है। क्या 20 साल में वो भरपाई हो, हो पाएगी? नहीं हो पाई, और नहीं हो भी पाई थी। ठीक है, तो यद्यपि इतना शीघ्र इसकी शुरुआत हो जाएगी इसकी कल्पना शायद किसी को भी नहीं थी, और प्रथम विश्व युद्ध साम्राज्यवाद को जो है समाप्त नहीं कर सका था। ठीक है, सबके साम्राज्य बढ़ाने की इच्छा जो है बढ़ती ही जा रही थी, बल्कि इसकी समाप्ति के उपरांत जो समझौते हुए उससे साम्राज्यवाद का वेग और ज्यादा प्रचंड हुआ, यानी कि साम्राज्यवाद की भावना और ज्यादा लोगों के मन में बढ़ने लगी थी, देशों के मन में बढ़ने लगी थी। उसके बाद अगली बात देखें, यद्यपि युद्ध को रोकने के लिए राष्ट्र संघ नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना करी गई थी। इस संघ की स्थापना, राष्ट्र संघ नामक अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना ही किस लिए करी गई थी कि भाई शांति बनी रहे, युद्ध ना हो पाए। तो युद्ध को रोकने के लिए राष्ट्र संघ नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना जो है की गई थी, परंतु यह अपनी आरंभिक परंतु यह अपनी आरंभिक छोटी मोटी सफलताओं के बावजूद भी युद्ध को रोकने में सफल नहीं हो सका था। कौन? राष्ट्र संघ। चलिए अब देखें आगे।
फिर देखें, पेरिस के शांति समझौते से असंतुष्ट राज्यों ने 1936 के अंत तक इस व्यवस्था के अंतर्गत अपने कर्तव्यों से स्वयं को मुक्त कर लिया था। जो पेरिस के शांति समझौते हुए थे, उन समझौते जो समझौते दूसरे देशों पर थोपे गए थे, उनने भाई धीरे धीरे वो भी उन समझौतों से हटने लगे। ठीक है, फिर वे अब क्या कर रहे थे? अब वो अपनी क्षतिपूर्ति का दावा कर रहे थे, हमारा जो नुकसान हुआ है उसका कंपेंसेशन हमें चाहिए, उसकी क्षतिपूर्ति होनी चाहिए। जिसका अर्थ क्षतिपूर्ति ना होने पर अगर कंपेंसेशन नहीं मिला, अगर क्षतिपूर्ति नहीं हुई तो भैया क्या होगा? युद्ध ही होगा, या तो युद्ध या क्षतिपूर्ति। ठीक है, तो भाई क्षतिपूर्ति तो होने से रही, तो क्या हो गया भाई? युद्ध ही हो गया। अब देखें, इस खतरे के कारण, इस खतरे के कारण ब्रिटिश सरकार ने जो अपनी ओर से निःशस्त्रीकरण करके एक उदाहरण प्रस्तुत करना चाहती थी, ऐसा करने का इरादा छोड़ दिया और प्रतिरक्षा के नाम पर शस्त्रीकरण में जुट गई, सशस्त्रीकरण में जुट गई। भाई ब्रिटेन ने क्या कहा था कि भाई अब हथियार नहीं उठाए जाएँगे, निःशस्त्रीकरण की बात ब्रिटेन ने करी थी। लेकिन जब ब्रिटेन ने देखा कि जो दूसरे देश हैं जो हार चुके थे वो क्षतिपूर्ति के रूप में यानी कि क्षतिपूर्ति मांग रहे हैं या तो युद्ध मांग रहे हैं, तो ब्रिटेन जो पहले निःशस्त्रीकरण की बात करता था, ठीक है, हथियारों को साइड रखने की बात करता था कि अब हथियार नहीं उठाए जाएँगे, अब भाई साहब ब्रिटेन चालू हो गया, फॉर्म में आ गया है ब्रिटेन भी, ठीक है, तो ब्रिटेन ने जो है हथियार ना उठाने का इरादा छोड़ दिया, यानी कि निःशस्त्रीकरण का इरादा छोड़ दिया और प्रतिरक्षा के नाम पर, प्रतिरक्षा यानी कि स्वयं की रक्षा करने के लिए ये भी शस्त्र उठाने पे आगे आ गए कि भाई विश्व में इतना कुछ चल रहा है, हम पर आक्रमण कभी भी हो सकता है, खुद की रक्षा के लिए हथियार उठाने पड़ेंगे, यानी कि ये सशक्तिकरण की बात अब करने लगे थे ब्रिटेन भी। <clears throat> अब देखें भाई, राष्ट्र संघ, भैया राष्ट्र संघ की स्थापना क्यों करी गई थी कि भैया युद्ध को रोकना है तुम्हें, देशों के बीच शांति बनाए रखनी है। तो भैया राष्ट्र संघ क्या कर रहा है? राष्ट्र संघ इन तमाम घटनाओं का मौन और मूक साक्षी बना रहा। राष्ट्र संघ चुप रहा और अंततः वह घड़ी आ ही गई कि भाई युद्ध का आगाज देखने को मिल गया। अब देखें, द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की चर्चा के क्रम में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति और पेरिस संधि से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस तक के घटनाक्रम का उल्लेख प्रासंगिक होगा, जिसकी अपरिहार्य परिणति के रूप में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। तो द्वितीय विश्व युद्ध क्यों हुआ भैया? देखो, प्रथम विश्व युद्ध जैसे ही खत्म होता है, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध खत्म होता है, पेरिस की संधि होती है, वर्साय की संधि होती है, और उन्नीस सौ उनतालीस यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस से लेके उन्नीस सौ उनतालीस तक की बातें हो रही हैं यहाँ पे। इसके बीच में जितना घटनाक्रम घटता है वो सारे जिम्मेदार किसके लिए होते हैं, वो सारे किसके कारण होते हैं, वो सारे कारण होते हैं आपके सेकेंड <coughs> वर्ल्ड वॉर के कारण होते हैं जो 1919 से उन्नीस के बीच हुए थे। तो इतना घटनाक्रम द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार होता है। अब देखें भाई, द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि के बारे में चर्चा करें और पहले कारण के बारे में बात करें तो क्या आता है? वर्साय संधि की विसंगतियां। क्या आती है वर्साय संधि की विसंगतियां? भाई वर्साय की संधि पूरी की पूरी जर्मनी पर थोपी गई थी, ठीक है, हम सभी जानते हैं। तो वर्साय संधि की विसंगतियां क्या-क्या थीं? तो द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण, द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण वर्साय संधि में ही हो गया था। जी हाँ, जब वर्साय की संधि हुई थी तभी हो गया था। और पेरिस शांति सम्मेलन में ही सिद्धांत की बातों को विजित राष्ट्र गुप्त संधियों के माध्यम से झुटलाते भी रहे थे। जी हाँ, जब पेरिस शांति सम्मेलन में जो शांति की संधि, शांति, शांति संधि की शर्तें जो निर्धारित करी गई थी, उनको, उनको जो जीते हुए राष्ट्र थे ना, अपनी गुप्त संधियों से झुटलाते रहे थे। किसी को पता नहीं था जो शांति की संधि, शांति संधि की शर्तें जो हैं, क्या शांति संधि की शर्तें जो हैं, जो तय करी गई हैं, उनको जीते हुए राष्ट्र जो है, विजित राष्ट्र जो है, झुटला रहे हैं अपनी गुप्त संधियों के माध्यम से। ठीक है, तो सोवियत रूस ने क्या किया भैया, गुप्त संधि की शर्तों का भंडाफोड़ कर दिया कि भाई साहब जो राष्ट्र जीते हैं, जिनने शांति की संधि की शर्तें करी हैं, वो एक शर्त को नहीं मान रहे हैं, अपनी गुप्त संधियाँ अंदर ही गुटरमू कर रहे हैं। ठीक है, तो सोवियत रूस ने भाई साहब उनका भंडाफोड़ कर दिया। ठीक है, तो जहाँ एक ओर विजित राष्ट्रों की हकीकत को उजागर किया कि भाई जीते हुए राष्ट्रों की ये हकीकत है, वहीं पराजित राष्ट्र सत्य से परिचित होकर बौखलाहट से भर गए कि जो शांति संधि की शर्तें हम पर थोपी गई हैं, हम पर भारी जुर्माना लगाया गया है, हम हारे हैं और हम वो शर्तों का पालन भी कर रहे हैं, और जो शर्तें निर्धारित करी गई थी भाई बराबरी से कुछ शर्तें इनके लिए भी थी, उनका, उनको वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो भाई नुकसान तो पूरी तरीके से हमारी हो रहा है। तो भाई जो हारे हुए राष्ट्र थे वो बौखला गए और भाई युद्ध का आगाज यहाँ से हो चला। अब देखें भाई वचन विमुखता, कारण देखें भाई वचन विमुखता। दूसरा कारण कि राष्ट्र संघ के विधान पर, विधान यानी कि नियम पर, राष्ट्र संघ में जो नियम निर्धारित करे गए थे, तो राष्ट्र संघ के विधान पर हस्ताक्षर कर सभी सदस्य राज्यों ने वादा किया था। क्या वादा किया था? कि वे सामूहिक रूप से सबकी प्रादेशिक अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करेंगे। जो राष्ट्र जीते हुए थे उनने राष्ट्र संघ के नियम पर हस्ताक्षर करे थे कि हम, हम जो है सबकी प्रादेशिक अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करेंगे। और अवसर आने पर, अवसर आने पर सब समस्त राष्ट्र जो है पीछे हटते, हटते गए। जब बारी आई सबकी अखंडता की सुरक्षा करने की, सबकी राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करने की, तो जितने भी राष्ट्र थे वो पीछे हटते गए और रूस को भाई साहब राष्ट्र संघ का सदस्य बनाया नहीं था। ठीक है, तो रूस को सदस्य नहीं बनाया गया था और अमेरिका जो है सदस्य बनने से इनकार कर दिया था राष्ट्र संघ का।
फिर देखें भाई, चीन जो है जापान की साम्राज्यवादी नीतियों का शिकार हो रहा था। चीन किसका शिकार हो रहा था? जापान की साम्राज्यवादी नीतियों का, क्योंकि जापान क्या चाहता था? जापान चीन के मंचूरिया प्रदेश पर शासन करना चाहता था। और इटली किसको रौंदता रहा? इटली यहाँ पे अबीसीनिया को रौंदता रहा। इटली किस पर शासन करने की सोच रहा था? अबीसीनिया पर, ठीक है। और फ्रांस जो है, फ्रांस चेकोस्लोवाकिया के विनाश में सहायक हुआ। चेकोस्लोवाकिया का विनाश कौन कर रहा है? फ्रांस कर रहा है। और हिटलर, हिटलर किसको? हिटलर चेक गणराज्यों को हड़पता रहा और ब्रिटेन तथा फ्रांस जो है देखते रहे। जबकि बात क्या तय हुई थी कि सारे राज्यों की प्रादेशिक अखंडता की सुरक्षा करनी है, ठीक है, सबकी राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करनी है। और ये क्या है, इधर क्या हो रहा है भाई साहब? इधर तो उल्टा ही हो रहा है, ठीक है, सब एक दूसरे को हड़पने में लगे हैं। और जो सदस्य राष्ट्र हैं ब्रिटेन, फ्रांस, इनका क्या मकसद था, मतलब इनको क्या सौंपा गया था कि सबकी रक्षा करनी है, और ये कुछ नहीं कर रहे हैं भाई, ये कुछ नहीं कर रहे हैं, ये चुपचाप देख रहे हैं ब्रिटेन और फ्रांस। यानी कि वचन विमुखता स्पष्ट दिखाई दे रही है कि राष्ट्र संघ के जो नियम निर्धारित करे गए थे उन पर आपने हस्ताक्षर करे थे, लेकिन उन नियमों को फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो ये बात हो गई वचन विमुखता की। उसके बाद देखें धोखेबाजी की नीति से, धोखेबाजी की नीति से आक्रामक प्रवृत्तियों को काफी प्रोत्साहन मिला। धोखेबाजी की आक्रामक नीतियां जो थी उनको, उनको जो है प्रोत्साहन मिला। और जापान ने, जापान ने क्या किया, जापान चीन पर आक्रमण करना चाहता था, साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था, तो जापान ने चीन पर आक्रमण कर मंचूरिया पर अधिकार कर लिया और अबीसीनिया मुसोलिनी की आक्रामक नीति का शिकार हो गया। मुसोलिनी कहाँ का था? इटली का था, ठीक है। तो जापान ने चीन पर आक्रमण कर वहां का मंचूरिया प्रदेश हथिया लिया और अबीसीनिया को इटली ने हथिया लिया, ठीक है। और मुसोलिनी की सफलता का सफलता, मुसोलिनी का सफलता प्राप्त करते देख, मुसोलिनी को सफलता प्राप्त करते देख हिटलर ने क्या किया, ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया पर धावा बोल दिया, ठीक है। और हिटलर ने फिर पोलैंड पर भी चढ़ाई कर दी भाई साहब। हिटलर ने क्या किया, पोलैंड पर भी चढ़ाई कर दी और इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध जो है आरंभ हो गया। बात आई समझ में कि किस तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ होता है। अब देखें भाई गृह युद्ध, तीसरा कारण गृह युद्ध। भाई देखना, इसको भी समझने की कोशिश करना कि गुटबंदी और सैनिक संधियां भी द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार थी। जी हाँ, गुटबंदी, गुटबंदी और सैनिक संधियां भी जिम्मेदार थी और शांति बनाए रखने के नाम पर यूरोप में अंदर ही अंदर अलग ही संधियां हो रही हैं, ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप यूरोप पुनः दो गुटों में बट गया।
ठीक है, एक गुट का नेता बना जर्मनी, दूसरे गुट का नेता बना फ्रांस। एक गुट का नेता बनता है जर्मनी और दूसरे गुट का नेता बनता है फ्रांस। और इस गुटबंदी के पीछे सैद्धांतिक समानता और हितों की एकता दिखाई देती है। यानी कि जर्मनी के पाले में, जर्मनी के खेमे में, जर्मनी की पार्टी में जितने देश थे उनके हित एक से थे और फ्रांस के पाले में जितने देश थे उनके हित एक से थे। अब देखें, इटली, जापान और जर्मनी एक सिद्धांत फासिज्म में विश्वास करते थे। इटली, जापान और जर्मनी किसमें विश्वास करते थे? फासिज्म में विश्वास करते थे और उनकी नीति भी समान रूप से प्रसारवादी थी। यहाँ यानी कि एक से हित वाले देश एक तरफ होते जा रहे थे, फिर से यूरोप दो ग्रुपों में बट चुका था। चलिए अब देखें आगे, तो ये जो राष्ट्र थे यानी कि जर्मनी, जापान और इटली, ये राष्ट्र जो है वर्साय की संधि से क्षुब्ध थे, यानी कि वर्साय की संधि से दुखी थे, परेशान थे और हर हाल में थोपी गई शर्तों से मुक्ति चाहते थे। यानी कि जर्मनी पर जो भी शर्तें थोपी गई थी, इन राष्ट्रों पर वर्साय की संधि के तहत जितनी भी शर्तें थोपी गई थी उन शर्तों से ये सभी मुक्ति चाहते थे, क्योंकि वो सारी शर्तें जो थी इनके हितों में नहीं थी। उसके बाद देखें इसके विपरीत फ्रांस, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड इत्यादि देशों के हित एक थे। अपन ने क्या बात सीखी थी कि सभी देशों के हित जो है एक से थे, यानी कि जिन जिन देशों के हित एक से थे वो एक तरफ हो गए और जिन देशों के हित एक से थे वो दूसरी तरफ हो गए। यानी कि विश्व जो है गुटों में बढ़ चुका था, विश्व के देश गुटों में बढ़ चुके थे, समूह में बढ़ चुके थे। तो फ्रांस, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड इन सब देशों के हित जो है एक से थे, क्योंकि उन्हें वर्साय की संधि से बहुत लाभ हुआ था इन देशों को, यानी कि फ्रांस को, चेकोस्लोवाकिया को और पोलैंड को, और ये हर हाल में उसे कायम रखना चाहते थे। कौन? ये जो देश थे जो कि जीते हुए देश थे, मित्र राष्ट्र देश थे और जिन्हें वर्साय की संधि से फायदा हुआ था, वो उन शांति संधि की शर्तों को कायम रखना चाहते थे। भाई जिनको फायदा होगा वो तो कायम रखेंगे ही, जिनको फायदा नहीं होगा वो चाहेंगे कि भाई ये शर्तें जल्दी से खत्म हो जाएं और हमें इन शर्तों से मुक्ति मिले, जाहिर सी बात है। और भाई साहब इंग्लैंड जो है शुरू में इस गुट में शामिल नहीं था। किस गुट में? यानी कि इस गुट में, चेकोस्लोवाकिया, फ्रांस, पोलैंड इनके गुट में शामिल नहीं था शुरू में, लेकिन परिस्थिति वश मजबूरी में जो है इंग्लैंड को भी इस गुट में सम्मिलित होना पड़ा। अब देखें आगे, रूस तब तक अछूता था, रूस जो है तब तक अछूता था और दोनों गुटों से संदेह की नजरों से देखते थे। रूस ना तो इस तरफ था और ना इस तरफ था, तो भाई दोनों गुट जो हैं, दो समूह जो हैं, उस देश को शक की नजरों से, संदेह की नजरों से देखेंगे ही कि भाई साहब ये चाहते क्या हैं, ये इस तरफ है या इस तरफ है, ठीक है। और रूस तब तक अछूता था, दोनों गुटों से संदेह की नजरों से देखते थे, लेकिन लेकिन परिस्थिति वश जर्मनी ने रूस की ओर हाथ बढ़ाया कि भाई साहब आप हमारी तरफ आइए, हम आपसे हाथ मिलाते हैं।
उसके बाद देखें, इस तरह गुटबंदी से संपूर्ण यूरोप का माहौल विषाक्त हो गया। संपूर्ण यूरोप गुटों में बट चुका है, ठीक है, अलग-अलग ग्रुप बन चुके हैं, दो ग्रुप बन चुके हैं और दोनों ग्रुप में, दोनों गुटों में अलग-अलग देश शामिल हो चुके हैं। इस तरीके से हम देखते हैं कि जो गुटबंदी का माहौल यूरोप में था, उस माहौल में, उस माहौल में पूरा यूरोप जो है उस माहौल में विषाक्त हो गया और विषाक्त माहौल में शंका के लिए हर छोटी बात महत्वपूर्ण थी। बिल्कुल, यानी कि जब आपको किसी पर शक हो, ठीक है, तो हर छोटी-छोटी बात पर आप ध्यान देने लगते हैं। इसी तरीके से जब दो ग्रुपों में कौन बट गया, यूरोप बट गया, तो भाई एक ग्रुप दूसरे ग्रुप पर हर एक छोटी-छोटी बात पर ध्यान देने लगा। अब देखें इसके आगे हथियारबंदी, भाई साहब अगला कारण द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि कैसे बनती है, तो उसमें एक प्रमुख कारण हथियारबंदी के रूप में भी हमें देखने को मिलता है। चलिए देखें इसे भी, तो गुटबंदी और संशय के माहौल में, गुटबंदी और संशय यानी कि शक, संदेह के माहौल में प्रत्येक राष्ट्र अपने को असुरक्षित महसूस कर रहे थे और परिणाम स्वरूप सशक्तिकरण को बढ़ावा मिला। इसी के परिणाम स्वरूप जो है सशक्तिकरण को बढ़ावा मिला, ठीक है, यानी कि सबने अपने अपने हथियार तैयार करके रख लिए थे, ठीक है। अब ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार शुरू से किस पर ध्यान देती थी? निःशस्त्रीकरण, यानी कि बिना हथियारों के शांति कायम करी जाए, ठीक है। लूट रहे थे बराबर, लेकिन हथियार नहीं उठाने हैं भाई साहब, ठीक है। तो ब्रिटिश सरकार जो निःशस्त्रीकरण का उदाहरण पेश करना चाहती थी, तो ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री उस समय चैम्बरलेन नाम के व्यक्ति हुआ करते थे। तो ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री चैम्बरलेन ने मार्च 1937 में घोषणा कर दी कि प्रतिरक्षा व्यय की पूर्ति अब केवल कर लगाकर नहीं की जाएगी। देखें, और उसने इस प्रयोजन के लिए 40 करोड़ पौंड का ऋण लेने तथा 5 वर्ष की अवधि में प्रतिरक्षा पर 1.5 अरब पौंड व्यय करने का प्रस्ताव किया। अभी तक निःशस्त्रीकरण को बढ़ावा दे रही थी ब्रिटेन सरकार, ठीक है। अब क्या हो गया भाई, देखा माहौल कि विश्व में हर देश अपने अपने शस्त्र तैयार कर रहा है, हथियार उठा रहा है, तो भाई हमें खुद की रक्षा तो करनी पड़ेगी। क्या हम शांति के बल पर सामने कोई हथियार लेके खड़ा है, कई देश खड़े हैं, तो क्या हम मुँह बंद करके शांति के बल पर बिना हथियार के क्या हम जीत सकते हैं, क्या हम बच सकते हैं, क्या हमारी ऐसे रक्षा हो सकती है? तो ब्रिटिश सरकार क्या कहती है, ब्रिटिश शासन क्या कहता है कि हमें प्रतिरक्षा के लिए हथियारों की जरूरत है और रक्षा हम सिर्फ कर लगाकर नहीं कर सकते, उसके लिए दूसरे उपाय भी अपनाने पड़ेंगे। यानी कि रक्षा में जो व्यय होता है उस पर सिर्फ कर लगा के जो पैसा आता है उससे काम नहीं चलेगा। इसके लिए ब्रिटेन सरकार ने 40 करोड़ पौंड का ऋण लिया। कितना? 40 करोड़ पौंड का ऋण लिया और 5 वर्ष की अवधि में प्रतिरक्षा पर कितने रुपए? डेढ़ अरब पौंड व्यय करने का प्रस्ताव रखा। बात आई समझ में कि किस तरीके से अब ब्रिटेन के पास भी जो है, अब ब्रिटेन भी हथियारबंदी में आगे आ चुका है। ब्रिटेन भी शस्त्रीकरण की, सशस्त्रीकरण की बात करने लगा है और अपनी रक्षा पर पैसे खर्च करने लगा है। अब देखें, प्रधानमंत्री बॉल्डविन ने इन प्रस्तावों का समर्थन भी कर दिया। प्रस्ताव पेश किया गया कि भाई इतने पैसे रक्षा में खर्च होंगे, पैसे चाहिए सेना को, तो बॉल्डविन ने इन प्रस्तावों का समर्थन कर दिया जो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। और प्रस्तावों का समर्थन क्या कह के किया? ये कह के किया कि उनका उद्देश्य आक्रमण को रोकना है, यानी कि हमारे पास भी हथियार होने चाहिए, हमारी सेना भी मजबूत होने चाहिए। यह हम इस उद्देश्य से कह रहे हैं, इस उद्देश्य से इस प्रस्ताव को समर्थन देते हैं कि हमारा उद्देश्य आक्रमण को रोकना है। उसके बाद देखें, प्रत्येक देश का रक्षा बजट बढ़ रहा था, हर एक देश का रक्षा बजट बढ़ता ही जा रहा था और नए हथियारों से, नए हथियारों से प्रत्येक राष्ट्र अपनी सेना को सुसज्जित कर रहा था। क्या बात कही गई है, हर एक देश का रक्षा बजट जो है धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा था और नए-नए हथियारों से हर एक राष्ट्र अपनी सेना को सुसज्जित कर रहा था। उसके बाद देखें, नौसेना और वायुसेना पर जोर दिया जाने लगा। नौसेना पर यानी कि जल सेना पर और वायुसेना पर भी जोर दिया जाने लगा और इस सैनिक तैयारी ने असुरक्षा की भावना का संचार किया, यानी कि हर देश, हर देश सैनिक तैयारी कर रहा है। क्यों कर रहा है कि अगर युद्ध होता है तो हम पीछे क्यों हटें, यानी कि हमारी रक्षा कैसे होगी, हमारे पास भी हथियार होने चाहिए, हमारे पास भी एक मजबूत सेना होनी चाहिए। जब सभी देशों में हथियारबंदी हो रही है, सेना में बढ़ चढ़ के तैयारी हो रही है, हर एक देश अपने रक्षा बजट पर ज्यादा से ज्यादा खर्च करने की बात कर रहा है, तो क्या होगा भाई? यानी कि संकट के बादल छाने वाले हैं, युद्ध होकर रहेगा, यानी कि असुरक्षा की भावना सभी में धीरे-धीरे पैदा होती जा रही थी। ये बात हो गई भाई साहब हथियार बंदी की। अब देखें भाई, राष्ट्र संघ की असफलता सबसे मुख्य कारण एक ये भी है। द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि में द्वितीय विश्व युद्ध को शुरू होने में एक कारण ये भी बनता है कि राष्ट्र संघ की असफलता। राष्ट्र संघ किस लिए बनाया गया था भाई? राष्ट्र संघ बनाया गया था कि जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ है उसमें जो जितनी हानि हुई है, जितनी अशांति फैली हुई है, उसको हम दूर कर पाएं, यानी कि पूरे विश्व में शांति कायम करने के लिए राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी। तो राष्ट्र संघ की असफलता हो गई थी, यानी कि राष्ट्र संघ विश्व शांति कायम करने में नाकामयाब रहा था, सफल नहीं हुआ था, असफल हुआ था। तो देखें भाई, राष्ट्र संघ की भ्रामक शक्तियां और सदस्य राष्ट्रों के सहयोग का अभाव भी द्वितीय विश्व युद्ध का कारण बना था।
राष्ट्र संघ की जो शक्तियाँ थी संपूर्ण विश्व को भ्रामक लगती थी कि वास्तव में क्या राष्ट्र संघ के पास इतनी शक्तियाँ हैं, क्योंकि वो शक्तियों का प्रभाव दिखता नहीं था। और सदस्य राष्ट्रों के सहयोग का अभाव, यानी कि राष्ट्र संघ के जितने भी देश सदस्य देश थे उनके सहयोग का अभाव देखा गया कि वो देश सहयोग ही नहीं कर रहे हैं राष्ट्र संघ का। तो भाई ये सब कारण किसके थे? सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण थे। इसके बाद देखें, राष्ट्र संघ ने छोटे-छोटे राज्यों के मामलों को आसानी से सुलझा दिया। राष्ट्र संघ ने क्या किया? छोटे-छोटे राज्यों के मामलों को आसानी से सुलझा दिया, लेकिन बड़े राष्ट्रों के मामले में उसने अपने को अक्षम पाया और अंततः उसको इस कार्य के लिए समर्थ और शक्तिशाली राष्ट्रों का सहयोग नहीं मिला। क्या बात कही गई है? राष्ट्र संघ ने छोटे-छोटे राज्यों के मामलों को आसानी से सुलझा दिया। छोटे-छोटे राज्यों के मामलों को तो राष्ट्र संघ ने आसानी से सुलझा दिया, लेकिन बड़े राष्ट्रों के मामले में, जो राष्ट्र बड़े थे, विकसित थे, उन राष्ट्रों के मामले में उसने खुद को अक्षम पाया, यानी कि खुद को असहाय पाया कि बड़े राष्ट्रों का मामला हम नहीं सुलझा पा रहे हैं, और अंततः उसको इस कार्य के लिए समर्थन और शक्तिशाली राष्ट्रों का सहयोग भी नहीं मिला कि वो बड़े राष्ट्रों की समस्याओं को भी सुलझा पाए। ठीक है, दो बात हो गई। तीसरी बात सुनिएगा, हर निर्णायक कार्रवाई की घड़ी में शक्तिशाली राष्ट्रों ने अपने निहित स्वार्थ में हाथ खड़े कर लिए। क्या बात कही गई है? हर निर्णायक कार्रवाई की घड़ी में शक्तिशाली राष्ट्रों ने अपनी निहित स्वार्थ में जो है हाथ खड़े कर लिए थे। ठीक है, सब अपना अपना स्वार्थ चाहते थे। ठीक है, सब अपना स्वार्थ चाहते थे। तो जब निर्णायक घड़ी की बारी आई, विश्व में शांति कायम करने की बारी आई या युद्ध को रोकने की बारी आई, तो सबने हाथ खड़े कर लिए कि नहीं भाई, युद्ध जो है, युद्ध की परिस्थितियाँ बन चुकी हैं। यानी कि जब राष्ट्र संघों को किसी निर्णायक बात की जरूरत होती थी, किसी देश के सहयोग की जरूरत होती थी, तो सभी अपने हित को देख के ऐसे पीछे हट जाते थे। ठीक है, ये बात हो गई कि राष्ट्र संघों को सीधी सी बात है किसी भी देश का अच्छे से समर्थन नहीं मिला, सहयोग नहीं मिला। इस प्रकार राष्ट्र संघ की असफलता ने द्वितीय विश्व युद्ध का जो है मार्ग प्रशस्त कर दिया और द्वितीय विश्व युद्ध फिर हुआ भी। अब देखें भाई, विश्वव्यापी आर्थिक मंदी, अगला कारण क्या बनता है द्वितीय विश्व युद्ध के लिए? विश्वव्यापी आर्थिक मंदी। जी हाँ, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात और उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ तीस के बीच और 1931 तक हम पहुँचे तो विश्वव्यापी आर्थिक मंदी जो है चरम पर थी, यानी कि पूरे विश्व में आर्थिक मंदी छा गई थी। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद उन्नीस सौ उनतीस-तीस के काल में विश्वव्यापी आर्थिक मंदी आई और उससे इससे उद्धार का कोई रास्ता निकट भविष्य में दृष्टिगोचर भी नहीं हो रहा था। यानी कि इस आर्थिक मंदी से बाहर निकलने का रास्ता किसी को नहीं दिखाई दे रहा था कि अभी तो ठीक है, भविष्य में भी हम इस आर्थिक मंदी से कैसे निकल पाएँगे।
उसके बाद देखें 1931 में यह अपनी चरम सीमा पर पहुँच गई थी। क्या आर्थिक मंदी जो है 1931 में अपनी चरम सीमा पर पहुँच गई थी, सबसे ज्यादा बढ़ गई थी 1931 के दौर में ये आर्थिक मंदी। उसके बाद देखें उन्नीस सौ उनतीस के शरद काल में अमेरिका से यूरोप को ऋण मिलना बिल्कुल बंद हो गया। क्या बात कही गई है? उन्नीस सौ उनतीस के शरद काल में अमेरिका से यूरोप को ऋण मिलना बिल्कुल बंद हो गया, ठीक है। जबकि ब्रिटेन जो है, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के बाद क्या स्थिति देखने को मिली थी, अगर आपको याद हो तो भाई कमेंट करके बताना, और नहीं याद हो तो भाई साहब सुन लो। प्रथम विश्व युद्ध के बाद यानी कि युद्ध के पहले जो ब्रिटेन जो है सबसे शक्तिशाली जो है देश हुआ करता था, ये यूरोप महाद्वीप जो है सबसे शक्तिशाली महाद्वीप हुआ करता था। भले ही ये युद्ध में जीते थे लेकिन इनकी शक्तियाँ धराशायी हो गई थी और विश्व पटल पर एक नए देश का, एक नए शक्तिशाली देश का उदय होता है और वो अमेरिका के नाम से जाना जाता है। तो उल्टा ब्रिटेन अब अमेरिका से पैसे उधार लेने लगा था और अमेरिका ने क्या किया, उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका ने यूरोप को पैसा देना बंद कर दिया, यानी कि पैसा उधार देना बंद कर दिया, ऋण देना बंद कर दिया और इस संकट की प्रथम अंतरराष्ट्रीय अभिव्यक्ति थी। जी हाँ, यानी कि यूरोप को पैसा मिलना बंद हो गया है अमेरिका से, पैसा उधार मिलना बंद हो गया है, विश्वव्यापी आर्थिक मंदी फैल चुकी है, किसी के सामने कोई रास्ता नहीं दिख रहा है कि आगे भाई इस आर्थिक मंदी से कैसे बाहर निकला जा सकता है। अब देखें आगे, <coughs> इसके बाद ही सारे विश्व में इसके बाद ही सारे विश्व में क्रय शक्ति का ह्रास हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप जिसके परिणाम स्वरूप कीमतों में व्यापक और अनिष्टकारी गिरावट हुई और बेकारी के आंकड़े हर देश में हर देश में जो है दिन दूने रात चौगुने बढ़ते गए। क्रय शक्ति का ह्रास हुआ, इससे क्या मतलब है? यानी कि लोगों ने सामान खरीदना बंद कर दिया। भाई पैसा नहीं है, लोग कहाँ से सामान खरीदेंगे? खरीदने की जो क्षमता है उसमें कमी आ गई थी और जिसके परिणाम स्वरूप कीमतों में व्यापक और अनिष्टकारी गिरावट हुई। लोगों के पास पैसा नहीं है, वो कहाँ से सामान खरीदे? अब सामान रखा है, सामान रखा है और बिक रहा नहीं है तो भाई कीमतें तो गिरेंगी ही, ठीक है। तो कीमतें गिरी और बेकारी के आंकड़े, बेकारी का मतलब होता है भाई साहब बेरोजगारी, बेकारी का मतलब क्या होता है? बेरोजगारी। तो बेरोजगारी के आंकड़े हर देश में दिन दूने रात चौगुने जो हैं बढ़ गए थे। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात कि किस तरीके से विश्वव्यापी आर्थिक मंदी जो है पूरे विश्व में फैल गई थी और द्वितीय विश्व युद्ध के कारण, द्वितीय विश्व युद्ध का प्रमुख कारण बनी थी। अब देखें भाई, नवीन विचारधाराओं का उदय अगले कारण के रूप में जाने तो नवीन विचारधाराओं का उदय हमें दिखाई देता है। नवीन विचारधाराएँ कौन-कौन सी? हिटलर और मुसोलिनी का उदय हमें उस समय दिखाई देता है। हिटलर थे भाई साहब कहाँ से? जर्मनी से थे। और मुसोलिनी भाई साहब कहाँ से थे? ये थे भैया इटली से थे।
ठीक है, तो इनका उदय होता है नवीन विचारधाराओं के रूप में हिटलर और मुसोलिनी। हिटलर आते हैं जर्मनी से और इटली से आते हैं मुसोलिनी, ये सबके सामने आते हैं। अब देखें भाई साहब क्या है इसका कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद यूरोप में नाजीवाद और फांसीवाद का उदय हुआ। नाजीवाद का उदय किया भाई साहब इनने, हिटलर ने, और फांसीवाद ये भाई साहब हो गए मुसोलिनी। ठीक है, इन नए सिद्धांतों के आधार पर, इन नए सिद्धांतों के आधार पर जर्मनी में हिटलर के नेतृत्व में नाजी सरकार बनी। ठीक है, जर्मनी में हिटलर के नेतृत्व में बनी नाजी सरकार और फांसीवाद के सिद्धांत के आधार पर मुसोलिनी के नेतृत्व में इटली में बनी सरकार। क्लियर हो गई बात। अब देखें, ये दोनों सिद्धांत जो हैं राष्ट्र के गौरव और शक्ति पर बल देते थे, चाहे नाजीवाद का सिद्धांत हो चाहे फांसीवाद का सिद्धांत हो। यानी कि हिटलर और मुसोलिनी जो बात करते थे वो राष्ट्र के गौरव और शक्ति पर बल देते थे। नाजीवाद और फांसीवाद के जो प्रिंसिपल थे, जो सिद्धांत थे, वो अपने राष्ट्र के गौरव और राष्ट्र की शक्ति को महत्वपूर्ण मानते थे। और फलतः परिणाम स्वरूप क्या निकला, इन दोनों राष्ट्रों ने दूसरे राष्ट्र पर आक्रमण करना शुरू कर दिया भाई साहब, जर्मनी और इटली दोनों ने। ठीक है, तो जिससे विश्व युद्ध की परिस्थितियां पैदा हो गई। बात आ गई समझ में कि कहां से अब विश्व युद्ध शुरू होता है। अब देखें, इन दोनों राष्ट्रों ने यानी कि इटली और जर्मनी ने राष्ट्रीय गौरव के लिए साम्राज्यवादी लिप्सा को ही आधार बनाया। राष्ट्र के गौरव को किसको आधार बनाया? साम्राज्यवादी लिप्सा, यानी कि साम्राज्य को बढ़ाना, साम्राज्य को बढ़ाने की इच्छा। अब साम्राज्य कैसे बढ़ेगा? जैसे पहले बढ़ा था, दूसरे देशों पर अपना शासन स्थापित करके, युद्ध करके उसके क्षेत्र को जीतो, छीनो, अपने विशेष शासन स्थापित करो। ठीक है, तो राष्ट्र के गौरव के लिए साम्राज्यवादी लिप्सा को ही इटली और जर्मनी ने अपना आधार बनाया। उसके बाद देखें, जापान, जर्मनी और इटली अपने साम्राज्य का विस्तार कर अपनी आर्थिक परेशानियों को दूर करना चाहते थे। चाहे जापान हो, चाहे जर्मनी हो, चाहे इटली हो, वो अपने साम्राज्य का विस्तार करके अपनी आर्थिक परेशानियों को दूर करना चाहते थे। जिन आर्थिक परेशानियों से वो राष्ट्र जूझ रहे थे उनको दूर करने का उन्हें रास्ता कौन सा निकाला? साम्राज्यवाद। ठीक है, और अपने राष्ट्र का नाम जो है गौरवान्वित करना चाहते थे कि भाई जापान इतना बड़ा देश बन गया, जर्मनी इतना बड़ा बन गया, ये इटली इतना बड़ा बन गया। ठीक है, अब आगे देखें, जापान 19वीं शताब्दी के अंत तक एक शक्तिशाली और औद्योगिक देश बन चुका था। जापान कब तक? 19वीं शताब्दी के अंत तक एक शक्तिशाली और औद्योगिक देश जो है बन चुका था और प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात उसे भी प्रादेशिक लाभ हुआ था। अब जापान जो है एक शक्तिशाली देश बन चुका है।
आगे देखिएगा, लेकिन लेकिन उसके लिए उपनिवेश जो है निहायती जरूर हो गया था। निहायती यानी कि बहुत ज्यादा जरूरी हो गया था। उपनिवेश यानी कि दूसरे देश के क्षेत्रों पर शासन करना, ठीक है, जिसके कारण वह अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए कोशिश करने लगा, ठीक है, जापान। और 1931 में 1931 में उसने चीन पर आक्रमण कर उसके एक क्षेत्र मंचूरिया पर, जी हाँ, चीन का एक क्षेत्र है मंचूरिया, जो मंचूरियन डिश आप खाते हैं वो इसी प्रदेश के चाइनीज व्यंजन है, ठीक है। तो आप जो मंचूरियन खाते हैं वो मंचूरिया प्रदेश की ही डिश, डिश है और मंचूरिया के नाम पर ही उसका नाम मंचूरियन पड़ा था। तो जापान ने चीन पर आक्रमण कर उसके एक क्षेत्र मंचूरिया पर आक्रमण कर लिया, यानी कि कब्जा कर लिया, और उसका यह आक्रमणकारी अभियान चलता रहा। जापान का यह आक्रमणकारी अभियान दिनों दिन बढ़ता गया, चलता गया, और वह जर्मनी और इटली, किसका? जर्मनी और इटली का सहयोगी बनकर द्वितीय विश्व युद्ध में बर्मा इत्यादि को जीतता हुआ भारत पर भी आक्रमण करने की योजना बनाने लगा। कौन? जापान। जर्मनी और इटली का सहयोगी बना जापान, ठीक है। और द्वितीय विश्व युद्ध में बर्मा, बर्मा जिसे कि हम वर्तमान में म्यांमार के नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं? म्यांमार के नाम से जानते हैं। तो बर्मा को जीतता हुआ यानी कि म्यांमार को जीतता हुआ भारत पर भी आक्रमण करने की योजना बनाने लगा। और इस तरह जर्मनी, इटली और जापान की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा द्वितीय विश्व युद्ध का जो है कारण बनी। किसकी? जर्मनी, इटली और जापान की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा, यानी कि फिर से एक बार फिर से साम्राज्यवाद ने द्वितीय विश्व युद्ध करा दिया। तो यहां से आगाज होता है भाई साहब द्वितीय विश्व युद्ध का। फिर देखें भाई, तुष्टिकरण की नीति को समझने की कोशिश करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने जा रही हूँ। क्या थी भैया तुष्टिकरण की नीति, इसको समझने की आप सभी जो है कोशिश करिएगा, ठीक है। तो इंग्लैंड की तुष्टिकरण की नीति, तो तुष्टिकरण की नीति किसकी थी? पहली बात तो यहाँ से ये स्पष्ट होती है कि इंग्लैंड की थी। तो इंग्लैंड की तुष्टिकरण की नीति भी बहुत हद तक द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार थी। जी हाँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जर्मनी, जापान और इटली की साम्राज्यवादी लिप्सा ही किसके लिए जिम्मेदार हो, द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार हो। भाई साहब ब्रिटेन की, इंग्लैंड की तुष्टिकरण नीति भी इसके लिए जिम्मेदार थी। क्या थी तुष्टिकरण की नीति, जानते हैं। तो देखें, पश्चिमी पूंजीवादी देश साम्यवादी रूस को नफरत की दृष्टि से देखते थे। जो पश्चिमी पूंजीवादी पूंजीवादी देश जो थे वो साम्यवादी देश रूस को एक नफरत की दृष्टि से देखा करते थे और वे चाहते थे वे चाहते थे कि हिटलर किसी भी तरह सोवियत रूस पर हमला कर दे। अब ध्यान से देखिएगा, हिटलर कहाँ का था, ध्यान से देखिएगा, हिटलर कहाँ का था भैया?
ठीक है, जर्मनी का था, ठीक है, और ये रहा एक तरफ रूस खड़ा है अभी, ठीक है। तो जो पश्चिमी पूंजीवादी देश हैं, पश्चिमी पूंजीवादी देश जैसे कि अपना ब्रिटेन, फ्रांस, ठीक है, ये क्या है, साम्यवादी रूस को नफरत की दृष्टि से देख रहे हैं। अब ये क्या चाहते हैं भाई साहब, ठीक है, यानी कि दूसरे के कंधे पर बंदूक रख कर चलाना चाहते हैं। ये किसके कंधे पर? जर्मनी के कंधे पर बंदूक रखेंगे और रूस पर चलाने की बात करेंगे, क्योंकि नफरत किससे कर रहे हैं? रूस से। डायरेक्ट बंदूक नहीं चलाएंगे भाई साहब। अब देखना तुम क्या होता है यहाँ पे। वे चाहते थे कि हिटलर किसी भी तरह रूस पर हमला कर दे। कौन कर दे? हिटलर, यानी कि जर्मनी किस पर हमला कर दे? रूस पर जो है हमला कर दे, ऐसा चाहते थे, ठीक है। अभी हुआ नहीं है हमला। कौन चाहता था? पूंजीवादी देश, ठीक है। कौन? जैसे कि इधर अपन लिख लेते हैं ब्रिटेन और फ्रांस, ब्रिटेन, फ्रांस एक्सेट्रा, जितने भी मित्र राष्ट्र थे, पूंजीवादी देश थे, ये क्या चाहते थे? ये क्या चाहते थे कि ये जो हिटलर है, जर्मनी का है, रूस पर हमला कर दे, और नफरत ये रूस से कर ही रहे हैं, ठीक है। तो जिससे क्या हो जाए, दोनों कमजोर हो जाएं, यानी कि ये इस पर हमला करेगा, रूस भी कम नहीं है, तो इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगी भाई? इन दोनों के बीच में हो जाएगी भाई घमासान लड़ाई, ठीक है, और दोनों हो जाएंगे कमजोर, ठीक है, और तब वे हस्तक्षेप करके दोनों की शक्ति को बर्बाद करेंगे। फिर होगी भाई साहब ब्रिटेन की एंट्री, यानी कि इन पश्चिमी देशों की एंट्री, पश्चिमी पूंजीवादी देशों की एंट्री, और ये क्या करेंगे, ये उनके युद्ध में हस्तक्षेप करके दोनों शक्तियों को बर्बाद कर देंगे और विश्व से महाशक्तियों का खात्मा, और हम बन जाएंगे राजा। बात आ रही है समझ में? इस तरीके की तुष्टिकरण की नीति अपनाई थी कि हम बंदूक तो चलाएंगे लेकिन दूसरे के कंधे पर चलाएंगे, और किसके कंधे पर रख के चलाएंगे और किसको चलाएंगे? जर्मनी के कंधे पर रख के चलाएंगे, और रूस की तरफ हमें गोली चलवानी है, जिससे दोनों की लड़ाई हो जाए, हम बीच में हस्तक्षेप कर लेंगे और हस्तक्षेप करके दोनों शक्तियों को हम बर्बाद कर देंगे। ये बात थी भाई ब्रिटेन की तुष्टिकरण की नीति। अब देखें, इसलिए शुरू में पश्चिम के राष्ट्र हिटलर की मांगों को स्वीकार करते रहे। पश्चिम के राष्ट्र, अब देखना क्या खेल रहे हैं, गेम क्या खेल रहे हैं ये, ठीक है। जो पश्चिम के राष्ट्र हैं यानी कि ये, अब ये क्या कर रहे हैं, जो भी जर्मनी मांग रहा है उसकी मांग को स्वीकार करते रहे। हाँ भाई ठीक है, आपकी डिमांड ये है, चलो भाई, माने इनको अपने पाले में लेके थोड़ा बहुत इनकी मांगे पूरी कर दो और इनसे इनसे गोली चलवा दो रूस की तरफ, ठीक है। तो इसलिए शुरू में पश्चिम के राष्ट्र हिटलर की मांगों को स्वीकार करते रहे, और जब इन लोगों ने देखा कि हिटलर की मांग और महत्वाकांक्षा बढ़ती जा रही है, भाई जब मिल रहा है तो भाई लाते जाओ, लाते जाओ, लाते जाओ, तो जब इन पश्चिमी पूंजीवादी देशों ने देखा कि हिटलर की मांग और महत्वाकांक्षा बढ़ती जा रही है, तो अपना हाथ इनने पीछे खींचना शुरू कर दिया।
अब देखिएगा, तुष्टिकरण की दिशा में अंतिम कदम था म्यूनिख समझौता था। उसके बाद देखें हिटलर, हिटलर जो है सुडेटनलैंड पर अधिकार करना चाहता था। हिटलर किस पर अधिकार करना चाहता था? हिटलर सुडेटनलैंड पर अधिकार करना चाहता था और इसके लिए, इसके लिए 1938 ईस्वी में म्यूनिख में हिटलर और मुसोलिनी मिले। कौन-कौन मिले? हिटलर और मुसोलिनी। हिटलर मिला कहां से? हिटलर मिला भैया जर्मनी से और मुसोलिनी मिले इटली के, ठीक है। तो हिटलर किस पर अधिकार करना चाहता था? सुडेटनलैंड पर अधिकार करना चाहता था और इसके लिए 1938 में म्यूनिख में हिटलर और मुसोलिनी मिले, जहां पर यह म्यूनिख समझौता की बात हो रही है, ठीक है। हिटलर और मुसोलिनी मिले जहां इंग्लैंड और फ्रांस ने हिटलर के सुडेटनलैंड पर अधिकार को मान्यता दे दी। भाई मांग, मांगे इनकी मानता जा रहा है अभी ब्रिटेन फ्रांस, ठीक है। और उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में हिटलर ने पूरे चेकोस्लोवाकिया पर अधिकार कर लिया, ठीक है। और उसके बाद उसने डेजिंग बंदरगाह और पोलिश गलियारे की मांग करी पोलैंड से। अब जर्मनी ने चेकोस्लोवाकिया पर अधिकार कर लिया है और किसकी मांग कर रहा है? डेजिंग बंदरगाह और पोलिश गलियारे की मांग पोलैंड से कर रहा है। डेजिंग बंदरगाह पोलिश गलियारा कहाँ है? पोलैंड में है। पोलैंड से मांग कर रहा है कौन? जर्मनी, कि क्या दे दो, अपना डेजिंग बंदरगाह दे दो और पोलिश गलियारे दे दो, ठीक है। तो पोलैंड इसके लिए तैयार नहीं हुआ कि नहीं भाई साहब हम नहीं देंगे, और जिसकी वजह से, जिसकी वजह से जर्मनी ने पोलैंड पर अधिकार कर लिया और द्वितीय विश्व युद्ध जो है यहीं से प्रारंभ हो गया। क्लियर हो गई इतनी बात? यहां से यहां तक की कहानी क्लियर हो गई। तो अब देखें भाई क्या आगे होता है। <coughs> तो 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जैसे ही जर्मनी ने <coughs> हाँ जी, कब? 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को, भाई ऐतिहासिक तारीख है, याद रखना है। 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जैसे ही जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया, इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया था। तो क्या-क्या बातें सीखने को मिलती हैं इस पॉइंट से? पहली बात, द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। किसने किस पर आक्रमण किया था? जर्मनी ने पोलैंड पर। ये चीजें आपको याद रखनी है। फिर देखें, ब्रिटेन और फ्रांस ने 2 दिन बाद 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। किसने? ब्रिटेन और फ्रांस ने। किसके विरुद्ध? जर्मनी के विरुद्ध। कब? 2 दिन बाद। कितनी तारीख? 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। <coughs> उसके बाद देखें, रूस अपनी सुरक्षा के लिए बाल्टिक के 3 राज्यों एस्टोनिया, लेटविया और लिथुआनिया पर अपना प्रभाव जमाना चाहता था। ठीक है, किस पर? रूस अपनी सुरक्षा की बात कर रहा है। रूस सिर्फ अपना देख रहा है भाई साहब, और किसी का नहीं देख रहा है इस समय, ना इस तरफ का ना उस तरफ का। ठीक है, तो रूस अपनी सुरक्षा के लिए किनका सहयोग चाहता है, किन पर अपना प्रभाव जमाना चाहता है? बाल्टिक देशों पर। किन पर? बाल्टिक देशों पर। <coughs> अब वो बाल्टिक देश कौन-कौन से हैं? वो बाल्टिक देश हैं एस्टोनिया, भाई इनके नाम याद रखने हैं, एस्टोनिया, ठीक है, उसके बाद है लैटविया या लाटविया, और तीसरा है लिथुआनिया। तीसरा क्या है? लिथुआनिया है। क्लियर हो रही है बात? यहां तक की बात क्लियर हो रही है? तो रूस अपनी सुरक्षा के लिए बाल्टिक के तीन राज्यों एस्टोनिया, लैटविया और लिथुआनिया पर अपना प्रभाव जमाना चाहता था। ठीक है, अब देखें भाई क्या होता है आगे। तो सितंबर अक्टूबर के महीनों में, सितंबर अक्टूबर के महीनों में उपर्युक्त तीनों देशों के विदेश मंत्रियों को मॉस्को बुलाया गया। रूस की राजधानी है भाई साहब मॉस्को। रूस किस पे प्रभाव जमाना चाहता है? ये तीनों बाल्टिक देशों पर, एस्टोनिया, लेटविया और लिथुआनिया पर जो है अपना प्रभाव जमाना चाहता है। अब देखिएगा <coughs> कहानी पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो तीनों देशों के, इन तीनों देशों के विदेश मंत्रियों को कहां बुलाया? मॉस्को बुलाया। कब बुलाया? सितंबर अक्टूबर के दौरान ही, जब युद्ध शुरू ही हुआ है। और तीनों विदेश मंत्रियों ने सोवियत संघ से एक पारस्परिक सहयोग की संधि कर ली। कौन सी संधि? पारस्परिक सहयोग की, यानी कि रूस इनका सहयोग करेगा और बाल्टिक देश इनका सहयोग करेंगे। ऐसी एक संधि इन तीनों देशों के विदेश मंत्री की रूस के साथ हो गई। ठीक है, अब देखना भाई साहब आगे। इस संधि के अनुसार सोवियत संघ की उपर्युक्त तीनों राज्यों में सेना रखने की अनुमति मिल गई। इस संधि के अनुसार जो बाल्टिक देश, जो तीनों बाल्टिक देश हैं और रूस की संधि क्या हो गई कि इन तीनों राज्यों में, तीनों बाल्टिक राज्यों में रूस जो है अपनी सेना रख सकता है। ठीक है, और बदले में, बदले में सोवियत संघ ने इन राज्यों की प्रादेशिक अखंडता को बनाए रखने का वादा किया। रूस ने क्या किया कि आप तीनों राज्य हमारे यहाँ अपनी सेना को रखें और बदले में हम आप तीनों राज्यों की प्रादेशिक अखंडता को हमेशा कायम रखने का वादा करते हैं। ठीक है, फिर देखें, फिनलैंड पर अपना प्रभाव रखना रूस अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। ठीक है, अब फिनलैंड पर भी रूस को प्रभाव जमाना है, किस पर? फिनलैंड पर। ठीक है, तो फिनलैंड पर अपना प्रभाव रखना रूस अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। रूस और फिनलैंड में इस विषय पर वार्ता भी चल रही थी। ठीक है, तो रूस और विषय में भी, रूस और फिनलैंड में भी किसी विषय पर यानी कि समझौते के विषय पर एक बातचीत चल रही है, लेकिन इसी बीच में दोनों में वार्ता भंग हो गई, दोनों में बातचीत बंद हो गई और सोवियत संघ ने फिनलैंड पर आक्रमण कर दिया। भाई साहब, रूस ने किस पर आक्रमण कर दिया? फिनलैंड पर आक्रमण कर दिया।
अब देखें 2 मार्च 1940 को 2 मार्च 1940 को फिनलैंड ने आत्मसमर्पण कर दिया, ठीक है। फिनलैंड पर रूस ने आक्रमण किया, ठीक है, और फिनलैंड ने कब आत्मसमर्पण कर दिया, कब सरेंडर कर दिया? 2 मार्च 1940 को इसने अपना आत्मसमर्पण कर दिया। अब देखें उसी दिन फिनलैंड और सोवियत संघ में एक संधि भी हुई। रूस के सामने फिनलैंड ने आत्मसमर्पण कर दिया है और रूस और फिनलैंड के बीच जो है एक संधि होती है, जिसके अनुसार सोवियत रूस को वे सारी सुविधाएँ प्राप्त हो गईं जिसको वह अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। फिनलैंड से चाहता क्या था रूस? अपना प्रभाव जमा के खुद की सुरक्षा की बात करना चाहता था, खुद की सुरक्षा को बढ़ाना चाहता था। और जब फिनलैंड ने इनकी बातें नहीं मानी, इनके बीच बातचीत खत्म हो गई, तो भाई साहब रूस ने फिनलैंड पर आक्रमण कर दिया। फिनलैंड भाई जब देखा कि हम रूस के सामने टिक नहीं पाएँगे, तो फिनलैंड ने 2 मार्च 1940 को आत्मसमर्पण किया और फिनलैंड और रूस के बीच संधि हुई। और भैया क्या मिल गई इनको, जो सुरक्षा की बात इनको चाहिए थी, तो भाई वो सारी सुविधाएँ सोवियत रूस को फिनलैंड से मिल गई। यही तो चाहता था रूस। अब देखें, अब देखें Norway, Denmark, Holland, Norway, Denmark, Holland, Belgium और फ्रांस पर विजय। देखें भाई कहां कहां विजय हासिल हो रही है, नॉर्वे पर, डेनमार्क पर, हॉलैंड पर, बेल्जियम पर और फ्रांस पर, ठीक है। तो 9 अप्रैल 1940 को देखें भैया, 9 अप्रैल 1940 को किसने, जर्मनी ने नॉर्वे और डेनमार्क को हरा दिया। भाई जर्मनी ने इन सब पर विजय पा ली है। सबसे पहले नॉर्वे और डेनमार्क को हरा दिया और जर्मनी की सेना आगे बढ़ चुकी है। फिर देखें जून 1940 तक बेल्जियम और फ्रांस पर भी भाई साहब जर्मनी ने कब्जा जमा लिया है, ठीक है। फिर उसके बाद 22 जून 1940 को फ्रांस ने आत्मसमर्पण कर दिया। फ्रांस ने क्या कर दिया भाई साहब, सरेंडर कर दिया है फ्रांस ने अब। और इसी बीच इटली भी जर्मनी की ओर युद्ध में शामिल हो गया, ठीक है। कौन शामिल हो गया? जर्मनी की साइड से इटली भी शामिल हो गया, ठीक है। अब देखते जाना कौन कौन किसकी तरफ होता जाता है और कौन कौन सरेंडर करता जाता है। इटली और जर्मनी अब एक हो गए हैं। Norway, Denmark, Holland, Belgium, France, इनको जर्मनी ने हरा दिया है, ठीक है। अब देखें रूस पर आक्रमण। अब जर्मनी करता है रूस पर आक्रमण। तो 22 जून 1941 को जर्मनी ने रूस पर आक्रमण किया और एक बड़े भूभाग को अपने कब्जे में कर लिया। रूस के एक बड़े भूभाग को भी जर्मनी ने हथिया लिया है युद्ध करके, और साथ ही साथ ही साथ पुनः जर्मन सेना मॉस्को की ओर बढ़ने लगी। रूस का एक बड़ा भाग हथिया लिया है और आगे जाके रूस के अगले क्षेत्र मॉस्को पर अपनी सेना बढ़ा दी है जर्मनी ने। मगर रूस ने इसका डटकर मुकाबला किया और जर्मनी को पीछे हटना पड़ा कि भाई साहब इतना तो हथिया लिया, मॉस्को ना हथिया पाओगे, ठीक है। इसका डटकर मुकाबला किया और रूस को, फ्रांस सॉरी जर्मनी को जो है पीछे हटना पड़ा।
<coughs> अब देखें भाई, जब जर्मनी को मॉस्को क्षेत्र अपनाने में विफलता मिली, यानी कि जर्मनी मॉस्को नहीं हत्या पाया, ठीक है, तो उसको इसमें विफलता मिली यानी कि असफलता मिली, तो उसने रूस के दक्षिणी भाग पर आक्रमण किया। भाई यहाँ असफलता मिलती है, चलो भाई अगले भाग की तरफ जाते हैं, देखते हैं कहाँ कहाँ हम हथिया पाते हैं। इसके बाद देखें तो अगस्त 1942 में, कब? अगस्त 1942 में जर्मन सेना स्टालिनग्राद के निकट तक पहुँच गई। रूस का ही एक क्षेत्र है स्टालिनग्राद, ठीक है। तो अगस्त 1942 तक जर्मन सेना कहाँ पहुँच गई? स्टालिनग्राद तक पहुँच गई। और यह युद्ध, यह युद्ध करीब पाँच महीनों तक चला। और अगस्त सितंबर में स्टालिन ने अपनी सुरक्षा व्यवस्था का पुनर्गठन कर लिया और रूसी सेना एवं नागरिकों को नए उत्साह से शत्रु को रोकने की प्रेरणा भी दी। इसके बाद देखें <clears throat> आगे ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल। तो आगे ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने रूस जाकर स्टालिन को मित्र राष्ट्रों की योजना समझाई, ठीक है, और इसकी स्वीकृति प्राप्त कर ली। यानी कि रूस को अब ये जो मित्र राष्ट्र हैं, ब्रिटेन है, फ्रांस है, ये सब अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखें भाई, इसके बाद क्या होता है, रूसी सेनाओं ने जर्मनी के विरुद्ध प्रबल प्रत्याक्रमण आरंभ कर दिए। प्रबल प्रत्याक्रमण यानी कि प्रत्याक्रमण यानी कि बदले में आक्रमण जो है रूस ने भी प्रारंभ कर दिए और अंततः फरवरी में रूस की सेना जर्मनी को हराने में सफल हो गई। रूस ने अब जर्मनी को हरा दिया है, ठीक है। और फरवरी 1943 ईस्वी में हजारों जर्मन अफसर और सैनिकों ने जो है आत्मसमर्पण कर लिया है। इधर कौन कौन था? शुरुआत किसने करी थी? जर्मनी ने करी थी। एक पाला ये है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। जर्मनी से शुरुआत होती है, जापान भी इनके साथ, इटली इनके साथ हो लिया है, जापान भी इनके साथ एक समय जुड़ गया था, ठीक है। और <coughs> इस तरफ कौन जुड़ता है? इस तरफ थे भैया अमेरिका तो था ही, रूस बाद में जुड़ चुका है, ब्रिटेन और फ्रांस तो थे ही, ठीक है, अन्य कई देश भी थे। ये विश्व शक्तियों की बात हो रही जो बड़ी बड़ी शक्तियाँ थी, और रूस भी बाद में जुड़ गया था, ठीक है। तो रूसी सेनाओं ने जर्मनी के विरुद्ध, किसके विरुद्ध? जर्मनी के विरुद्ध प्रबल प्रत्याक्रमण किया, यानी कि कठोर से कठोर उनका जवाब दिया आक्रमण के माध्यम से, और रूस की सेना जर्मनी को हराने में सफल हो गई। जर्मनी इधर से भाई साहब हार चुका है, जर्मनी हार चुका है। और फरवरी 1943 में हजारों जर्मन सैनिकों ने और जर्मन अफसरों ने आत्मसमर्पण कर दिया कि भाई साहब ठीक है, हम शांत हो जाते हैं युद्ध में।
अब देखें आगे, जापान द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण। भैया जापान की एंट्री हो रही है अब, ठीक है, जापान द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण। देखें भाई, तो जापान ने क्या किया? जापान ने 7 दिसंबर 1941 को हवाई द्वीप स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला किया। पर्ल, पर्ल हार्बर कहाँ है भैया? अमेरिका में है। और पर्ल हार्बर अमेरिका का क्या है? नौसैनिक अड्डा है, अमेरिकी नौसैनिक अड्डा है। तो जापान ने क्या किया? अमेरिकी नौसैनिक अड्डा जो है, जिसको पर्ल हार्बर के नाम से जाना जाता है, उस पर जापान ने आक्रमण किया है भाई साहब, ठीक है। और इसके कारण अमेरिका का प्रशांत महासागर स्थित बेड़ा जो वहां रखा गया था वो तहस नहस हो गया, ठीक है। और जिसकी वजह से अब अमेरिका तो भाई उत्तर देगा, शांत तो होगा नहीं, तो जिसकी वजह से अमेरिका ने 8 दिसंबर 1941 को जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। तो ये बात हो गई भाई साहब किसकी? <coughs> जापान और अमेरिका की भी एंट्री अब इसमें हो चुकी है। अब देखें आगे, उसके बाद जर्मनी और इटली ने, उसके बाद जर्मनी और इटली ने अमेरिका के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी, ठीक है। और अमेरिका के युद्ध में शामिल होने के बाद अमेरिकी महाद्वीप के सारे देश जर्मनी, इटली और जापान के विरुद्ध युद्ध में शामिल हो गए, ठीक है। क्या होता है, जर्मनी और इटली अब किसकी साइड से होने लगे, यानी कि जापान की साइड से होने लगे। तो जर्मनी और इटली ने अमेरिका के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी है अब, ठीक है। और अमेरिका जब युद्ध में शामिल होता है तो अमेरिकी महाद्वीप के सारे देश जो है अमेरिका के साथ शामिल होके किसके विरुद्ध खड़े हो जाते हैं, धुरी राष्ट्र यानी कि जर्मनी, जापान और इटली के विरुद्ध खड़े हो जाते हैं। क्लियर हो गई बात। अब देखें आगे, दूसरे मोर्चे की बात करें, ठीक है। अभी तक क्या चल रहा था एक बार फिर से समझने की कोशिश करना, ठीक है, फिर से समझने की इसको आप कोशिश करना। ये रहा जर्मनी, ये रहा जापान, अब एक एक तरफ कौन कौन है, और ये रहा इटली, जर्मनी, जापान, इटली, ठीक है। अमेरिका की एंट्री भी हो चुकी है, ब्रिटेन, फ्रांस पहले से थे, ठीक है, और रूस भी जुड़ गया था बीच में, ठीक है। ये बन गए हैं अब पाले, और ये कहलाते हैं भाई साहब आपके मित्र राष्ट्र, और ये कहलाते हैं आपके धुरी राष्ट्र। क्लियर सारी बातें। अब देखिएगा दूसरे मोर्चे की बात करें तो यूरोप में 1942 ईस्वी के बाद जर्मनी और सोवियत संघ के बीच घमासान लड़ाई हुई। जर्मनी और रूस के बीच लड़ाई हुई और जर्मनी बुरी तरह हार भी चुका था, ठीक है। और जर्मनी के इसी पराजय में अपन ने पिछली स्लाइड्स में पढ़ा था, दो स्लाइड छोड़ के पढ़ा था कि रूस और जर्मनी के बीच युद्ध होता है और जर्मनी को रूस हरा देता है। तो जर्मनी के इसी पराजय में द्वितीय मोर्चा की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी और दूसरे मोर्चे में अमेरिका, इंग्लैंड, रूस और फ्रांस आते थे। दूसरे मोर्चे में कौन आते थे? अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस यानी कि इंग्लैंड, ठीक है।
क्लियर हो गई बात? और ये सब मिलकर, ये सब मिलकर किसको पराजित करने का प्रयास कर रहे थे? जर्मनी को। तो ये सब मिलकर जर्मनी को पराजित करने का प्रयास किए और 6 जून 1944 को जब ये महान शक्तियां चारों मिल जाएंगी और एक देश के पीछे पड़ जाएंगी तो वो तो खत्म हो ही जाएगी। तो कब? 6 जून 1944 को जर्मन सेना जो है हार गई, ठीक है। और इसके पहले ही इटली पूर्णतः पराजित हो मित्र राष्ट्रों से संधि कर चुका था और इसके पहले इटली हार चुका था, इसके पहले इटली हार चुका था और इनसे संधि कर ली थी, यानी कि अब इटली किसके पास पहुंच गया? इटली इनके साथ हो लिया था। अब देखें भाई, अंततः 7 मई 1945 को जर्मनी ने आत्मसमर्पण कर दिया। इधर कौन-कौन था भाई साहब? जर्मनी था, ठीक है, जापान था, इटली था, ठीक है। जर्मनी को रूस हरा चुका है, फिर से लिख लेते हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस। रूस ने पहले इसको हरा दिया था और फिर चारों शक्तियों ने मिलकर फिर से इसको हरा दिया, तो जर्मनी हार चुका है। इटली इनकी तरफ हो लिया है हार के, ठीक है। बचा कौन? जापान। बचा कौन? जापान। तो भैया 7 मई 1945 को जर्मनी ने आत्मसमर्पण कर दिया। मित्र राष्ट्रों ने जुलाई 1945 में अब कौन बचा? बचा जापान। तो भाई ये सब मिलके किस पर धावा बोलेंगे? किस पर धावा बोलेंगे? जापान पर धावा बोलेंगे। तो मित्र राष्ट्रों ने जुलाई 1945 में जापान पर भीषण आक्रमण किया और 16 अगस्त 1945 को, कब? 16 अगस्त 1945 को अमेरिका ने युद्ध के दौरान, युद्ध के दौरान अत्यधिक विकसित हथियार एटम बम जापान के हिरोशिमा, यहाँ 16 नहीं भाई साहब 6 है, ठीक है, माफी चाहेंगे, यहाँ पर 16 नहीं 6 है, यहाँ पर आप सभी जो है 6 कर लें, ठीक। चलिए <clears throat> हाँ जी, तो 6 अगस्त 1945 को ध्यान से सुनिएगा, कब? 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने, अमेरिका ने युद्ध के दौरान अत्यधिक विकसित हथियार एटम बम, जी हाँ परमाणु बम, हिरोशिमा ना, नामक शहर पर गिरा दिए। अब भाई जापान बचा है, जापान के दो महत्वपूर्ण शहर होते हैं हिरोशिमा और नागासाकी। कौन कौन से? एक है भैया हिरोशिमा और दूसरा है भाई साहब नागासाकी। तो 6 अगस्त को हिरोशिमा पर, कितने अगस्त को? 6 अगस्त को जो है हिरोशिमा पर जो है क्या <clears throat> एटम बम फेंका अमेरिका ने, और 9 अगस्त को, 9 अगस्त 1945 को, 6 अगस्त 1945 और 9 अगस्त 1945 को जो है हिरोशिमा, क्रमशः हिरोशिमा पर 6 अगस्त और नागासाकी पर 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के दो शहरों पर एटम बम फेंका और उन दो शहरों का नामो निशान एकदम मिटा दिया। <clears throat> अब देखें भाई, और दूसरा एटम बम कहाँ फेंका? अभी अपन ने पढ़ा, दूसरा एटम बम 9 अगस्त 1945 को नागासाकी शहर पर गिराया गया और नागासाकी भी नेस्तनाबूद हो गया, यानी कि उसका भी नामो निशान मिट गया, खत्म हो गए दो शहर पूरे तरीके से। अब अब भाई जब परमाणु बम गिर चुका है, दो शहर तहस नहस हो चुके हैं, अकेला जापान बचा है, बाकी सब आत्मसमर्पण कर लिए, इटली जाके उन्हीं की तरफ मिल चुका है। जापान अब क्या करेगा? उसके पास सरेंडर करने के अलावा कोई और विकल्प बचेगा ही नहीं, आत्मसमर्पण करने के अलावा कोई विकल्प बचेगा ही नहीं। तो जापान के सामने, जापान के सामने आत्मसमर्पण के सिवा कोई विकल्प नहीं था और जापान ने, जापान ने 2 सितंबर 1945 को आत्मसमर्पण कर दिया और इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया। 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से ये स्टार्ट होता है, 2 सितंबर 1945 को ये युद्ध जापान के आत्मसमर्पण के साथ खत्म होता है। इस तरीके से बात होती है पूरे के पूरे द्वितीय विश्व युद्ध की। <coughs> अब देखें भाई द्वितीय विश्व युद्ध के क्या परिणाम हमें देखने को मिलते हैं। तो भाई साहब पहला परिणाम देखें, जनधन की हानि। <coughs> सॉरी, जनधन की हानि, ठीक है। अब भाई कोई भी युद्ध हो, जन और धन दोनों की हानि तो होगी ही, लोग भी मरेंगे, पैसा भी जाएगा। तो देखें भाई साहब क्या बातें सीखने को मिलती हैं। इस युद्ध में व्यापक जनधन की हानि हुई, यह इतिहास का सबसे विनाशकारी युद्ध था। क्या बात कही गई है? इस युद्ध में व्यापक जनधन की हानि हुई और यह इतिहास का सबसे विनाशकारी युद्ध था और लगभग लगभग 60 लाख यहूदियों को जर्मनी ने मौत के घाट उतार दिया। कितने? 60 लाख यहूदियों को मौत के घाट उतार दिया था और लाखों लोगों की हत्या यंत्रणा शिविरों में कर दी गई थी। लाखों लोगों की हत्या यंत्रणा शिविरों में कर दी गई थी और प्राचीन नगर, प्राचीन नगर पूरी तरीके से नष्ट हो गए। द्वितीय विश्व युद्ध की कुल लागत बहुत ऊंची थी और कितनी थी भैया? धन की जो हानि हुई थी कितनी थी वो सुनिएगा। जन की हानि देख ली, धन की हानि देखना। भाई साहब यह लागत थी तेरह खरब, तेरह खरब चौरासी अरब नब्बे करोड़ डॉलर, रुपया नहीं भाई साहब, तेरह खरब चौरासी अरब नब्बे करोड़ डॉलर। आप सोच सकते हैं कितना ज्यादा पैसा है ये। इस तरीके से जन और धन की व्यापक हानि हुई और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान तबाही के लिए नए-नए हथियारों का विकास और उपयोग हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान नए-नए हथियार, परमाणु बम आ गया था भाई, अमेरिका ने जापान के नागासाकी और हिरोशिमा पर गिरा दिया।
इसमें सबसे भयानक था भाई साहब परमाणु बम। परमाणु बम का सबसे पहले इस्तेमाल संयुक्त राज्य अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के खिलाफ जो है किया था। ये बात भी अपन जान चुके हैं। अब देखें, परमाणु बम का पहला परीक्षण जुलाई 1945 में किया गया और जर्मनी तब तक आत्मसमर्पण कर चुका था। परमाणु बम का पहला परीक्षण कब दिखाई देता है? जुलाई 1945 में दिखाई देता है और जर्मनी तब तक जो है आत्मसमर्पण कर चुका था और जापान पर इसका सफलतापूर्वक प्रयोग अमेरिका ने करके दिखाया और जापान के दो शहरों को, शहरों का नामो निशान मिटा दिया। तो ये हो गया भाई साहब पहला परिणाम। दूसरा परिणाम देखें, यूरोपीय श्रेष्ठता और उपनिवेशों का अंत। द्वितीय विश्व युद्ध का दूसरा परिणाम हमें देखने को मिलता है यूरोपीय श्रेष्ठता और उपनिवेशों का अंत। जी हाँ, यूरोप जो खुद को सबसे शक्तिशाली समझता था, सबसे श्रेष्ठ समझता था, उसकी वो बात भी वहां पर गलत साबित हो गई और उपनिवेशों का अंत भी हो गया। यूरोप ने जहां जहां अपने औपनिवेशिक शासन लगा के रखे थे, जहां जहां कब्जा करके रखा था, वो भी खत्म हो गया। देखिएगा कैसे। तो देखें, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एशिया महाद्वीप से यूरोपीय राष्ट्रों की प्रभुता जो है लगभग समाप्त हो गई। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जितने भी एशिया महाद्वीप के देश थे वहां से यूरोपीय राष्ट्रों की प्रभुता समाप्त हो गई, यानी कि यूरोपीय राष्ट्रों की सत्ता एशिया महाद्वीप से खत्म हो गई। ठीक है, और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत, श्रीलंका, बर्मा, मलाया, हिंदेशिया, मिस्र इत्यादि ने स्वतंत्रता पाई थी। किन किन को आजादी मिली थी? 45 में खत्म हुआ था, 1945 में। भारत को कब आजादी मिली थी? 1947 में। श्रीलंका को कब मिली थी? 1948 में। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत, श्रीलंका, बर्मा यानी कि म्यांमार, मलाया, हिंदेशिया, मिस्र, इन सबको जो है पूरी तरीके से स्वतंत्रता मिल गई थी। उसके बाद देखें, यूरोपीय श्रेष्ठता का भी अंत हुआ और ऐसा कहा जाता है कि इंग्लैंड के राज्य में कभी सूरज डूबता नहीं था। ऐसा कहा जाता था कि इंग्लैंड के राज में कभी सूरज डूबता नहीं था, यानी कि इंग्लैंड कभी किसी से हारता नहीं था। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से सूरज इंग्लैंड में भी डूबने लगा था, क्योंकि यूरोपीय देशों की श्रेष्ठता खत्म हो गई थी और, और एशिया महाद्वीप से पूरी तरीके से इनका जो है दाना पानी उठ चुका था। ठीक है, तो जो पहले कहावत चलती थी कि इंग्लैंड के राज्य में कभी सूरज डूबता नहीं है, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से इंग्लैंड का सूरज डूबने लगा था। अब आगे देखें, इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास, इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास और रूस तथा अमेरिका की शक्ति में वृद्धि। इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास होता है और रूस और अमेरिका की शक्ति में वृद्धि होती हुई दिखाई देती है। जानते हैं कैसे? तो प्रत्यक्ष रूप से तो युद्ध में जर्मनी, जापान और इटली की हार हुई। प्रत्यक्ष रूप से जर्मनी, जापान, इटली की हार हुई थी, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से इस युद्ध में इंग्लैंड की भी पराजय हुई थी।
ठीक है, क्यों? क्योंकि यूरोपीय श्रेष्ठता खत्म हो गई थी। एशिया महाद्वीप के सभी देशों से इनका औपनिवेशिक शासन उठ चुका था। ठीक है, तो प्रत्यक्ष रूप से तो जर्मनी, जापान, इटली हारे थे, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से इंग्लैंड की भी हार हुई थी। कैसे हुई थी तो देखें इसको भी। युद्ध के बाद इंग्लैंड विश्व की सबसे बड़ी शक्ति नहीं रह गया था। जैसे ही युद्ध खत्म हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, तो इंग्लैंड विश्व की सबसे बड़ी शक्ति नहीं रह गया था। आगे देखें तो इंग्लैंड के उपनिवेश, इंग्लैंड के उपनिवेश मुक्त हो गए, इंग्लैंड की शक्ति और संसाधन सीमित हो गए। इसके बदले में अमेरिका और रूस अपनी असीम आर्थिक संसाधनों के साथ विश्व की राजनीति में शक्तिशाली देश के रूप में उभरे। इंग्लैंड के उपनिवेश जो थे मुक्त हो गए, ठीक है, शक्ति और संसाधन इंग्लैंड की सीमित हो गई। अब उपनिवेश उठ गए, यानी कि उपनिवेशिक शासन खत्म हो गया, दूसरे देशों से इनका दाना पानी उठ गया, तो इंग्लैंड की शक्ति और संसाधन तो सीमित हो ही जाएँगे, ठीक है। और इसके बदले में अमेरिका और रूस, भाई साहब अमेरिका और रूस आ गए महाशक्ति बन के, तो इसके बदले में, इंग्लैंड के बदले में अमेरिका और रूस अपनी असीम आर्थिक संसाधनों के साथ विश्व की राजनीति में शक्तिशाली देश के रूप में उभर के सबके सामने आए। तो इस तरीके से इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास होता है और रूस तथा अमेरिका की शक्ति में वृद्धि देखने को मिलती है। उसके बाद अगला परिणाम था और बहुत ही सकारात्मक और बहुत ही अच्छा परिणाम था, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना। जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हमें देखने को मिलती है। तो द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत, कब? द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण कर विश्व शांति को कायम करने की चेष्टा करी गई। क्या बात कही गई है? द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण करके विश्व शांति को कायम करने की चेष्टा करी गई। जिस प्रकार प्रथम विश्व युद्ध खत्म होने पर विश्व शांति स्थापित करने के लिए राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी 1920 में, ठीक उसी तरीके से <coughs> चूँकि राष्ट्र संघ तो असफल हो गया था काम करने में, विश्व शांति कायम करने में, तो भाई जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होता है तो किस लिए कि यानी कि अब भविष्य में ऐसा युद्ध ना हो भाई साहब, उसके लिए उसके लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी। कब करी गई थी भाई साहब? तो 24 अक्टूबर 1945 को जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना करी गई थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया और विश्व शांति को कायम करने की उम्मीद करी गई। और द्वितीय विश्व युद्ध ने शांति और अशांति के दो निर्णायक केंद्र, परमाणु बमों का विकास व शस्त्रीकरण और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना को सामने लाया, जो आज भी संपूर्ण विश्व को नियंत्रित और निर्देशित कर रहा है। द्वितीय विश्व युद्ध हमारे सामने क्या लेके आया? द्वितीय विश्व युद्ध शांति और अशांति के दो निर्णायक केंद्र लेके आया। शांति का केंद्र संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, अशांति का केंद्र परमाणु बमों का विकास।
भाई अशांति का ही केंद्र थे जो शहर के शहर बर्बाद कर दे, नामो निशान मिट जाए, वहां पे आपको एक कण ना मिले, एक परिंदा भी फड़फड़ाता हुआ ना मिले। तो क्या है भाई ये विनाश है, अशांति है। तो द्वितीय विश्व युद्ध ने शांति के रूप में क्या लेके आया? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, जो कि 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। और अशांति के रूप में क्या लेके आया? क्या क्या किस चीज का जो है इनोवेशन होता है, किस चीज का आविष्कार होता है? परमाणु बम का आविष्कार होता है। तो परमाणु बमों का विकास ये अशांति का प्रतीक था, और शस्त्रीकरण, ठीक है, ये भी अशांति का प्रतीक था। और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो शांति का प्रतीक था, उसको सामने लाया द्वितीय विश्व युद्ध, जो आज भी संपूर्ण विश्व को नियंत्रित और निर्देशित कर रहा है। <coughs> तो इस तरीके से अपना ये कारण भी यहीं पे खत्म होता है। अब देखें भाई विश्व में गुटों का निर्माण, द्वितीय विश्व युद्ध के अगले परिणाम में हमें क्या देखने को मिलता है? विश्व में गुटों का निर्माण हो जाता है। किस तरीके से होता है इसको समझने की कोशिश करना। तो पहले विश्व की राजनीति में इंग्लैंड छाया हुआ था। पहले विश्व की राजनीति में कौन छाया हुआ था? पहले विश्व की राजनीति में इंग्लैंड छाया हुआ था, लेकिन लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद साम्यवादी और पूंजीवादी खेमे में बट गया। पहले विश्व की राजनीति में इंग्लैंड छाया था, बिल्कुल छाया था, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व साम्यवादी और पूंजीवादी दो खेमे में बट गया। साम्यवादी सरकार थी भाई साहब रूस की, रूस एक नई शक्ति बन के उभर के आती है। पूंजीवादी थी कौन? अमेरिका था पूंजीवादी, ठीक है। तो साम्यवादी और पूंजीवादी दो में बट गया पूरा विश्व। साम्यवादी का नेतृत्व कर रहा है रूस और पूंजीवादी का नेतृत्व कर रहा है अमेरिका। तो साम्यवादी खेमे का नेतृत्व सोवियत रूस कर रहा था, तो पूंजीवादी खेमे का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। उसके बाद देखें, एक गुट निरपेक्ष राज्यों के संघ के रूप में तीसरा खेमा भी सामने आता है भाई साहब। गुट निरपेक्ष राज्यों के संघ के रूप में आपने नाम सुना होगा, ठीक है। तीसरा खेमा सामने आया और यह मूलतः नवोदित स्वतंत्र और विकासशील राष्ट्र थे। नए राष्ट्र जो नए नए स्वतंत्र होते हैं और विकासशील हैं, विकसित नहीं है, धीरे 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 अपना विकास कर रहे हैं। इनने अपना एक अलग संघ बना लिया गुट निरपेक्ष नाम से। फिर देखें पूंजीवादी राष्ट्र और उनकी साम्राज्यवादी मंशा का स्वरूप भी बदल गया। जो पूंजीवादी राष्ट्र थे जैसे कि अमेरिका, ठीक है, तो उनकी साम्राज्यवादी मंशा का स्वरूप भी बदल गया और अब अब पूंजीवादी राष्ट्र सीधे सीधे उपनिवेशों की स्थापना से बचने लगे। पूंजीवादी राष्ट्र क्या कहने लगे, अब हमें उपनिवेशों की स्थापना नहीं करनी, हमें किसी पर शासन नहीं करना, हमें साम्राज्य का विस्तार नहीं करना, ठीक है। और औपनिवेशिक देशों के आर्थिक तंत्र तक अपने को केंद्रित करने लगे और इससे साम्राज्यवाद का स्वरूप भी बदला।
ठीक है, तो इस तरीके से हमें दिखाई देते हैं द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम। और आज का ये जो अपना सेशन है वो यहीं पर ख़त्म होता है। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन, रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं Magnet Brains की यूट्यूब चैनल, वेबसाइट, एप्लीकेशन पर। ई बुक्स, ई नोट्स के लिए आप नीचे क्लिक कर सकते हैं। ये हमारे रहे कुछ टॉप कोर्सेज जो कि एकदम हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फ्री में उपलब्ध हैं। और Magnet Brains other social media platform पर भी है, तो आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं। तो आज के सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.